लो जी, यूट्यूब भी शुरू कर।
हाँ जी, नमस्कार जी।
और नमस्कार अंकल, बस एक मिनट भाई, यूट्यूब शुरू हो गई है, बस मैं दूसरी तरफ से एक मिनट देख, हो गई जी।
हाँ जी, हाँ।
चलो जी, thank you very much. मैं सबसे पहले अश्विनी जिंदल सीए एसोसिएशन की तरफ से जो एक हमने 4 दिन पहले जस्ट 31 जुलाई के 4 दिन पहले दिमाग में एक आइडिया आया कि अविनाश जरा पहले फ्री हो गया, तो हमने सोचा भी हमारी जो हेल्प डेस्क है उसमें से एक विंग शुरू कर दें कि जो लोगों की दिक्कत है रिलेटेड टू 31 जुलाई, उसके लिए एक हेल्प डेस्क ट्रायल बेसिस पे शुरू की थी 4 दिन के लिए। तो उससे जो आइडिया आया कि हम 3 डिफरेंट 5 सोचा था, लेकिन इतनी मैनेज करनी थोड़ी मुश्किल होंगी, इसी वजह से हमने 3 अभी ईमेल आईडीज बनाई हैं जिसका इनॉग्रेशन आज गुरुजी करेंगे। उसमें एक तो हमने tax audit रिपोर्ट के नाम से बनाई है टार, सभी का हमने ऐसे ही नाम रखा है, gsthelpcaa@gmail.com, then tar helpcaa@gmail.com, then corporate helpcaa@gmail.com। हम अभी जल्दी आपको उसकी मेल आईडी शेयर करेंगे और उसमें जो उसको हैंडल करेंगे, जैसे इंटरनेशनल टैक्स वाला अभी टार वाले ही हैंडल करेंगे, और इंटरनेशनल कोई Income tax का आपका टॉपिक है वो भी उसमें संजय जी, अविनाश जी, ऋषभ अग्रवाल जी, then और भी जितने भी हमारे पैनलिस्ट होंगे वो सभी आपकी क्वेरीज का रिजोल्व करेंगे। कॉर्पोरेट लॉ पे हम कमल गर्ग जी को भी रिक्वेस्ट करेंगे, एक दो और फैकल्टीज हैं, जीएसटी पे अशोक बत्रा जी, पीयूष जी, आंचल जी, इन सबको एंगेज करेंगे ताकि वो आपकी मेल पे क्वेरीज का रिप्लाई कर सकें। इसमें हमने एक आइडिया ये सोचा है कि आप मेल पे जो इनको अपनी क्वेरी होगी वो आप 2 से 3 दिन में, 1 से 2 दिन में आपका रिप्लाई आ जाएगा। और एक डेडिकेटेड टेलीफोन लाइंस भी देंगे जिसमें 2 घंटे के लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे अपने पैनलिस्ट को कि वो आपकी क्वेरीज को रिजोल्व कर सकें। तो ये तो था ब्रीफ अप। तो मैं शुरू करने से पहले सबसे पहले गुरुजी आज ज्यादा बिजी हैं, फिर उन्होंने कैमरा ऑफ कर दिया। डांट हमें पड़ती है जब हम अपना कैमरा ऑफ करते हैं, अरे कहाँ भाग गए सब, मैं दीवारों से बातें करूं, अब खुद ही भाग गए हैं। तो हमने सबने ऑल्दो हम सब जानते हैं कि ये जो टॉपिक है बड़ा यूनिक और डिफरेंटली रखा है। सबसे पहले मैं फॉर्मेलिटी शुरू करने से पहले स्वागत करता हूं संजय अग्रवाल जी, जो हमारे सेंट्रल काउंसिल मेंबर हैं। वैसे इनकी गेस्ट अपीयरेंस है, मैंने मैसेज में लिखा भी है, guest appearance by the guest of honours. Avinash Gupta ji guest appearance guest of honour, because ये हमारे हेल्प डेस्क के पैनलिस्ट हैं। तो और ऋषभ अग्रवाल जी, ये अभी अभी बयाना से international taxation पे LLM करके आए हैं, तो ये भी हेल्प करेंगे हमारे हेल्प डेस्क में। Then Dalvinder Singh ji, इनकी ही ज्यादा क्वेरीज थी। मतलब हमने देखा है कि क्लाइंट कई बार ना सेटिस्फाइड नहीं होता, लगता है वो सीए आया नहीं, अब इनकी डांट लगा दें। ये भी कालड़ा जी से सेटिस्फाइड नहीं है, कहाँ है पता नहीं, भाग गए आज। तो दलविंदर सिंह जी, इनकी ज्यादा क्वेरीज थी 44 पे। Then Guru ji, in telephonic absentia, in photo absentia कह सकते हैं, बैठे तो हैं लेकिन फोटो नहीं नजर आ रही। Then Shashipal जी हमारे पैनलिस्ट, और 159 अटेंडीज एट प्रेजेंट हमारे जुड़ चुके हैं, उन सबका मैं स्वागत करता हूं। ये जो हम सीए एसोसिएशन और वोका की तरफ से प्रोग्राम कर रहे हैं, प्रमोद जी भी आज के हमारे पैनलिस्ट थे, स्पीकर थे, लेकिन वो थोड़ी कंफ्यूजन होगी। उन्होंने कहा था कि 5 से 5:30 के बीच में मैं अवेलेबल रहूंगा क्लोज 44 पे, लेकिन उनकी फ्लाइट 5:30 बजे टेक ऑफ करनी है, तो वो ऑलरेडी बोर्डिंग कर चुके हैं, तो it is not possible to join. तो हम 44 क्लोज पे मैं लास्ट में आपको अपडेट कर दूंगा क्या है, लेकिन अगर जरूरत होगी तो सेपरेट प्रोग्राम भी रखेंगे। आज हम 44 क्लोज के ऊपर ही मेन अटेंशन देंगे क्योंकि उसमें बहुत क्वेरीज हैं। ऑल्दो 31 जुलाई को हमारा 44 का चैप्टर क्लोज हो चुका, लेकिन क्या हमने सही किया?
कौन सा 44 क्लॉज कह रहे हो? 44
44 AD, sorry sir, sorry
बोलो, 44 क्लॉज वाला।
44 AD का चैप्टर क्लोज हो गया, लेकिन हम सब जानते हैं कि 44 AD में अगर हमने किसी का ऑडिट नहीं किया, 44 AD कर दिया, क्या वो सही किया? क्या हमने 44 AD में रिटर्न तो नहीं भरी 31 जुलाई को, लेकिन अब ऑडिट करेंगे, क्या वो सही है? इन सब क्वेश्चनों के सवाल आज हम गुरुजी से लेंगे कि क्या क्या कहां पे हमें 44 AD करना चाहिए, कहां पे हमें 44 AD नहीं करना चाहिए। तो
सर कालरा जी को ज्वाइन करा लो, क्योंकि कालरा जी ने बड़ी मेहनत करी हुई है इसमें।
कालरा जी आज वो स्वामी जी के साथ कहीं बिजी हैं, तो मेरी अभी बात हुई है, तो वो तो मेरे ख्याल में ज्वाइन भी नहीं कर पाएंगे।
चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक ठीक।
हाँ जी, हाँ जी। तो मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। 168 हो गए हैं अभी पार्टिसिपेंट, आप सबका वंस अगेन स्वागत करता हूँ। आज एक हमने आप नया नाम दिया है इसको, क्योंकि सीपी आवर्स तो सबको इन इमेंस कंप्लीट है, हमने इसको नाम दिया UPE, update professional education hours. जो हम आपको जो ये दे रहे हैं, ये आपके यही काम आने हैं। सीपी our तो आप कहीं से भी पूरे कर सकते हो।
इसको FPUP दो, फ्री अपडेट एजुकेशन प्रोग्राम।
<laughs> तो गुरु जी का रिज्यूमे तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, गुरु जी को तो बच्चा बच्चा अब मतलब Income tax के बाहर भी जानता है, क्योंकि पहले तो ये Income tax के माध्यम से मशहूर थे, अब तो योगा के माध्यम से मशहूर हैं। वो सब पूछ ही लेते हैं कि वो आपके जो स्पीकर हैं हमने देखे थे स्वामी जी के साथ, तो वो सभी कह देते हैं कि जी ये मतलब जो बच्चे भी पूछने लग गए अब तो, जो सीए नहीं करते ना, जिनका लेना देना कोई नहीं कॉमर्स से, वो भी अब गुरु जी को जानते हैं।
तो मतलब आप ये अकेले टैक्स गुरु नहीं, योग गुरु भी हैं। तो आज मैं ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए, क्योंकि ऑलरेडी हमारा प्रोग्राम 10-15 मिनट लेट है, तो मैं डायरेक्टली रिक्वेस्ट करूंगा गुरुजी को कि 44AD पे फर्स्ट हमें सेक्शन पे चांदना डालें। उसके बाद जैसे आप कहोगे जो क्वेश्चन है मैं एक एक करके पढ़ दूंगा जो मेंबरों के हैं, तो वो आपसे रिव्यू कर दूंगा।
Good evening to everyone.
ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰ, ਉਹ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਉਹ ਵੀ ਖੋਲ ਦੇ ਇਹਦੇ ਚ
Central Council member and of course very important committee CA Sanjay Agarwal ji, Rishabh Agarwal, son of CA Sanjay Agarwal ji.
WhatsApp ਤੇ ਖੋਲ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨ ਭੇਜੂੰਗਾ।
वैसे तो उल्टा भी बोल सकता था, ऋषभ अग्रवाल, और उसका नहीं बोलता था, इनको बोलना चाहिए था संजय अग्रवाल, फादर ऑफ ऋषभ अग्रवाल जी, क्योंकि अपने बाहर से ही स्टडी करके आया है, उसका नाम भी बोल सकता था। Shashipal ji and our ex chairman, past chairman of the Northern India Regional Council C Avinash Gupta ji. ये दो एक्सपर्ट बैठे हैं, अपन लड़ेंगे क्या करेंगे international taxation में मुझे नहीं पता। अविनाश जी और ऋषभ अग्रवाल जी, दलविंदर सिंह जी मेरे सामने नजर आ रहे हैं, और हमारे कर्ता ऑफ the profession और fraternity, CA fraternity, CA Ashwini Jindal ji, ladies and gentlemen. Let me tell you friends, I don't know why people are so scared about 44AD, 44A, ADA and 44AE, presumptive tax. पहले तो मैं ये बात बता दूं, ये आपके लिए नहीं है, आपके फेवर के लिए नहीं है, ये गवर्नमेंट के बेनिफिट के लिए है। ये आप गलत सोचते हैं कि 44AD हमारे फायदे में, ऐसा कुछ नहीं। Purpose was different for small traders or manufacturers, small one, or maybe small professionals. They said, we'll give you a benefit of not maintaining books of account and not getting them audited, provided you show a certain minimum income. अगर आप उस सेक्शन में पढ़े तो वहां shall लिखा है, he shall presume his income to be. अब जरा आप, मैं अश्विनी जी को कहूंगा अगर ये एक्ट सामने खोल के रखे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इसमें पॉइंट जिस जिसके पास एक्ट है वो सामने रखे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें हमने डिस्कशन करना है आपस में। ये मत समझिए मैं लेक्चर दे रहा हूँ, किसी को भी कहाँ जरूरत हो, जहां भी कोई माना, हाँ करिए करिए खोलिए। ये एक्ट नहीं है सर, ये एक्ट नहीं है सर,
आपकी किताब भी खोली है और सर एक्ट भी तो लिखा होगा इसमें।
एक्ट लिखा हुआ है लेकिन एक्ट की लैंग्वेज को एक्ट ही पढ़ता है। जरा सुन लीजिए क्या एक्ट खोलिए सर, जरूरी है। ऋषभ भी खोल रहा है और अविनाश जी को तो याद है, इसीलिए खोलने की जरूरत नहीं पड़ती इनको।
खोल लिया जी।
चलिए शशिपाल जी जरा एक्ट खोल लो, जरा अच्छा रहेगा। पहला पॉइंट तो ये है, इस सेक्शन में लिख रहा है notwithstanding anything to the contrary contained in section 28 to 43C।
ये 28 to 43C को ओवरराइड कर रहा है, 43CA को ओवरराइड नहीं कर रहा। कई लोग मुझसे पूछते हैं सर मेरा प्रॉपर्टी का बिजनेस है, मैं प्रॉपर्टी बेचता हूं खरीदता हूं, तो क्या मैं 44AD में जा सकता हूं? मैंने कहा बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन वो वाला पॉइंट 43CA जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू वाला है वो इसको लागू होगा। आप ये नहीं है कि बुक्स ऑफ अकाउंट नहीं बनाते तो आप किसी भी प्राइस पे बेच लें, वो 50 वाला जो सेक्शन 50 है या 50C है, जो 43C है उसमें लगेगा। सो ये ओवरराइड क्या कर रहा है 28 to 43C। जब देखिए 43C तक ओवरराइड कर रहा है तो 40A भी नहीं लगेगी, कोई TDS VDS के प्रोविजन की इनको क्या नहीं होगी, वो डिसअलाउंस 30% की नहीं होगी। अरे जरा ध्यान से सुन लीजिए, 30% की डिसअलाउंस नहीं होगी, लेकिन अगर आपने TDS नहीं काटा तो 197C में आपको पेनल्टी लग सकती है और non deduction of tax at source. Sir ये कई लोग सोचते हैं कि जब हम बुक्स ऑफ अकाउंट बनाते नहीं है तो हमारी TDS की लाइबिलिटी नहीं, TDS की लाइबिलिटी इंडिविजुअल HUF की आ जाती है अगर उसका टर्नओवर 1 करोड़ से ऊपर या उसका प्रोफेशनल 50 लाख से ऊपर है, तो TDS की लाइबिलिटी तो रहेगी जो जो जहां पर है, लेकिन 40A IA वो जो 30% डिसअलाउ हो जाता है अगर आप ड्यू डेट तक पैसे जमा ना कराए या काट के ना जमा कराए, वो यहां नहीं लगेगा, वो नहीं लगेगा। But for non deduction of TDS you will be liable for penalty under section 197C। ये ध्यान से सुन लीजिए, बहुत लोग ये मुझसे पूछते हैं कि सर हमें TDS काटना है कि नहीं काटना। सबको पता है अविनाश जी, 1 करोड़ से ऊपर अगर आप बिजनेस करते हैं या 50 लाख से ऊपर आपका टर्नओवर है, इंडिविजुअल HUF, firm को तो काटना ही काटना है, इंडिविजुअल HUF जो है अगर वो 1 करोड़ से ऊपर है या 50 लाख से ऊपर है, TDS से उनको काटना ही है अगर वो प्रोविजन में कवर होते हैं। बट पॉइंट ये है कि वो जब 30% डिसअलाउंस होती थी 40A IA में, वो इनको नहीं होगी क्योंकि ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स इनको बनाए नहीं है, और इसके लिए ये 1 करोड़ से अगर ऊपर, 1 करोड़ से नीचे तो वैसे ही नहीं होता, 1 करोड़ से ऊपर है पर 2 करोड़ से नीचे तो भी इनको 40 IA का डिसअलाउंस नहीं होगा क्योंकि बुक्स ही नहीं है। But at the same time वो वहां पर पकड़े जाएंगे 197 में penalty for non deduction of TDS। Clear हुआ सर ये पॉइंट? पहले मैंने इसके लिए तभी कहा notwithstanding anything to the contrary contained in section 22। अब क्या लिखता है, in case of an eligible assessee, kindly note the word eligible assessee.
Engaged in the eligible business. ये दो पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट हैं। आप एलिजिबल असेसी हैं और you are engaged in the eligible business. ये दो पॉइंट में हम कितना सम इक्वल टू करेंगे? 8%। यहां 8% को वर्ड मत पढ़िए, of the total gross turnover as the case may be, उसके आगे पढ़िए, और sum higher than the aforesaid amount claimed to have been claimed by the eligible assessee shall be deemed to be the profit and gain. Please note the word shall लिखा है, shall लिखा है, ये obligatory है, shall लिखा है। आपने देखा अविनाश जी, वहां shall word लिखा है, तो ये मत समझना ये ऑप्शनल है, ये ऑब्लिगेटरी है। अगर आपका टर्नओवर 2 करोड़ से कम है, एलिजिबल एसएससी में लिखा है कि एलिजिबल बिजनेस में लिखा है, क्या मतलब है? अगर आपका टर्नओवर 2 करोड़ से कम है तो आपको 44AD पक्का लगेगा, पक्का लगेगा, शेल है, और आपको उसकी इनकम को प्रिज्यूम करना पड़ेगा 8%। लेकिन प्रोविजन ने लिख दिया नीचे कि अगर आपको पेमेंट डिजिटल आई है, सारी पेमेंट डिजिटल आई है, तो जितनी पेमेंट डिजिटल आई है उस रिसीट का, उस टर्नओवर का आप 6% ले सकते हैं। ऐसा नहीं है 8 भी है और 6 दोनों हैं। ये मत समझिए कि आपकी पेमेंट, आपका टर्नओवर 1.5 करोड़ का है, उसमें 50 lakh payment up to कब, due date of return, up to due date of return digital payment आ गई, इलेक्ट्रॉनिक अकाउंट पे चेक, अकाउंट पे ड्राफ्ट, RTGS वगैरह, जो भी डिजिटल पेमेंट आई उतनी पेमेंट का, सपोज 1.5 करोड़ में से 50 करोड़ की पेमेंट वो आ गई, वो तो आप 6% ले सकते हैं और बाकी का 8% लेना पड़ेगा। पहले ये क्लियर हुआ तो मैं आगे बढ़ूंगा। इसके ऊपर कोई क्वेरी है तो पूछिए कि ये उन्होंने जो प्रोवाइजो डाला है, तो प्रोवाइजो का मतलब नहीं है कि जितनी भी पेमेंट आई उतनी पेमेंट का 6% ले लीजिए और बाकी का आपको लेना कितना, कितना लेना है सर? 8% मिनिमम। अगर इससे अगर कम है तो 8 लेना है। अविनाश जी कम है तो 8 लेना है, ज्यादा है तो उतना लेना है। ये कभी दिमाग में नया ले आना कि भैया 8 ले लो और 50 कमा लो या 70 कमा लो, 80 कमा लो।
ये भी एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन है सर कि मतलब कहते हैं अगर हमारा प्रॉफिट मतलब कहते हैं हमें बच गया 15%, 8 ही दिखा दें।
नहीं, सुन लो क्यों, अब सुन लो, सुन लो, सुन लो क्यों, क्योंकि मेरे से जब कहते हैं कि सर अकाउंट्स तो बनाए नहीं, और जब अकाउंट्स ही नहीं है तो उनको क्या पता मेरा 15% है कि 8% है, मैं तो 8 दिखा रहा हूं। लेकिन रुकिए, एक तो याद रखना कि अकाउंट्स नहीं बनाए मान लिया, लेकिन वो आपकी बैंक की स्टेटमेंट मंगवा सकते हैं। स्टेटमेंट बैंक की अकाउंट्स नहीं होती, वो स्टेटमेंट ऑफ बैंक में आपके पैसे पड़े हुए हैं और वो 8% से ज्यादा पड़े हुए हैं, तो पूछेंगे ये बाकी पैसे कहां से आए। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? या तो और दूसरी बात, अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट करी है और वो सोर्स का आपको उसके बाद नहीं है, तो पूछेंगे इसका सोर्स तो बता दो कहां से आया। आपने कमाया 8%, लगाया 15%, ये कहां से आया? सपोज 1 करोड़ टर्नओवर है, 8 लाख दिखाया, आप 15 लाख कमा चुके हो और 15 लाख कहीं इन्वेस्ट कर दिया, तो पूछेंगे 15 लाख कहां से आया था, इसका सोर्स तो बता दीजिए, इसका सोर्स तो बता दीजिए। और एक और अश्विनी जी बताने जा रहा हूं, अगला साल रुक जाइए, आगे तो फंड फ्लो भी मांगेंगे आपसे, अगले साल से फंड फ्लो भी मांगेंगे, बताओ कितना आया और कितना लगाया, फंड फ्लो भी आना है। तो इसलिए मैं सबसे कह रहा हूं 8 मिनिमम है, मैक्सिमम नहीं है। अगर आपका 10 कमाया तो 10 लगाना है, 15 कमाया तो 15 लगाना है, 20 कमाया तो 20 लगाना है। आपने कितना एक्चुअल कमाया, वो कहेगा हमने अकाउंट्स नहीं बनाए, ऐसे तो नहीं है, पैसे तो आए, आपको नजर तो आ रहा है कि आपका कितना सेविंग, उतना दिखाना पड़ेगा। 8 तो मिनिमम है, 8 से कम है तो 8 दिखाइए, 8 से ज्यादा है तो ज्यादा दिखाइए। ये क्लियर हो गया? किसी को इस पे सवाल है तो पूछ ले आप। हाँ, आपके बैंक में नहीं है तो हो सकता है कैश आपने निकाल लिया तो आपसे ना पूछे, लेकिन अगर आपने वो इन्वेस्ट कर दिया कहीं तो भी फंस जाओ। और सर 8% वालों को ये बता दूं, घर के खर्चे भी होते हैं, वो भी तो खर्च किए होंगे निकाल कर, ये ध्यान रखना। 8 मिनिमम है, मैक्सिमम नहीं है। और लिखा if he claims such income to be higher than the aforesaid sum, तो ये यहां पर कोई अपना अश्विनी जी कोई क्वेरी है तो यहाँ की जरूर पूछिए, इसमें बहुतों को डाउट रहता है तो पूछ लीजिए।
इसमें तो क्वेरी सर रिजोल्व अपने आप होगी, 44AD में भी और ADA में भी, दोनों में क्वेरी थी कि अगर प्रॉफिट ज्यादा है।
सेम है, सेम है, वो सेम लैंग्वेज है, सेम कुछ है।
हाँ
वहां 50% वहां भी मैंडेटरी है, यहाँ भी मैंडेटरी है। वहां तो बताऊंगा मैं आपको फर्क क्या है 44ADA में और 44AD में, थोड़ी देर बाद में बताऊंगा। लेकिन दोनों में 50 मिनिमम है, 50 मिनिमम है, मैक्सिमम नहीं है। आपने ज्यादा कमाया, you claim मैंने ज्यादा कमाया, क्लेम का मतलब आपने कहा मैंने तो ज्यादा कमाई है, मैंने तो इसको कहीं और लगा दिया, या आपने ये सामान लगा दिया, या आपके बैंक में पड़ा है और उसने पकड़ लिया तो आप पकड़े, तो आप पकड़े। 3 साल का तो केस भी हो सकता है अगर आप निकल भी गए तो। देखिए निकलने में हाथी निकल जाते हैं, फंसने तो कोई भी फंस सकता है।
इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं, ये 8 मिनिमम है, 8 मैक्सिमम नहीं है। ये किसी ने एक, मैं नहीं नाम लूंगा, एक ITAT की एक्स रिटायर्ड बंदे ने कह दिया कि जी वो तो ज्यादा दिखा दो कोई बात नहीं, उसने एक जजमेंट भी दे रखी है, वो बिल्कुल गलत जजमेंट, ITAT की जजमेंट गलत दे दी किसी काम में, वो बिल्कुल ना लेना। एक मेरा इंपॉर्टेंट कॉल है सर, एक
क्लोज 44 पे हम एट the end Sanjay ji को रिक्वेस्ट करेंगे गुरुजी के बाद कि 5-10 मिनट में अगर कोई एक्सपोजर ड्राफ्ट पे अपडेट है या और है तो क्या कर सकते हैं। और मैंने जैसे पहले भी अनाउंस किया कि इंटरनेशनल टैक्स की कोई क्वेरी है तो वो भी एट the end Rishabh जी और अविनाश जी हैं, तो वो हैंड टू हैंड भी आपकी रिजोल्व हो जाएगी।
हाँ जी, कोई क्वेरी आई सर? मैं जरा उसमें
नहीं सर, क्वेरी तो ऑलरेडी आई हुई है, वो आप पहले सेक्शन डेलिबरेट कर लो। अगर कोई किसी की क्वेरी है, एक मिनट, नहीं सर, फॉरेन नेशन
अच्छा, अब देखिए, नहीं, अब इसी के साथ आप 44 ADA भी कंपेयर करिए, इसी के साथ 44 ADA भी कंपेयर करिए, क्योंकि वहां पर भी सबसेक्शन 1 है और यहां पर भी सबसेक्शन 1 है, लेकिन यहां पर प्रोवाइजो दिया हुआ है 6% के लिए, वहां प्रोवाइजो नहीं है। बाकी लैंग्वेज बिल्कुल सेम है। आइए जरा 44 ADA में जाते हैं, क्या लिखता है? वही notwithstanding anything contained in section 28 to 4 in case of an assessee, वहां पर लिखा था in case of eligible assessee, वहां पर तो लिखा था एलिजिबल असेसी, या सीधा लिख दिया in case of an assessee being individual और पार्टनरशिप फर्म। या HUF missing है अविनाश जी, HUF क्यों मिसिंग है? क्यों HUF profession नहीं कर सकता, HUF नहीं है इसमें। आपने नोटिस किया वहां पर लिखा था in case of eligible assessee, और एलिजिबल असेसी को मैं बताऊंगा, यहां लिखा in case of an individual और partnership firm other than LLP, LLP covered नहीं है, अदर देन LLP। Clear हो रहा है sir? Other than LLP as defined under, वो तो छोड़ो ना, क्या who is a resident in India, वहां पर भी रेजिडेंट था, ये नॉन रेजिडेंट नहीं कर सकता, 44 AD में नहीं जा सकता, 44 AD में नॉन रेजिडेंट नहीं जा सकता, सिर्फ रेजिडेंट जा सकता है। रेजिडेंट दो तरह के होते हैं, ordinary resident, not ordinary resident, दोनों जा सकते हैं 44 AD में और ADA में। आगे क्या लिखता है?
Engaged in a profession referred to in section 44AA। देखिए आप क्या कह रहे हैं, वो किस में एंगेज्ड है? सेक्शन 44AA के सब सेक्शन 1 में जो स्पेसिफाइड प्रोफेशन है वहां पर वो एंगेज्ड है। वहां पर लिस्ट दे रखी है स्पेसिफाइड प्रोफेशन में, legal, medical, engineering, architecture, professional accountancy, company secretary, interior decoration, professional technology और आपका कंपनी सेक्रेटरी। वहां पर 11 आइटमें हैं। वो वाले प्रोफेशन अगर हैं तो आप 44ADA में जाएंगे। आप देखना क्या लिखता है, whose gross receipt do not exceed 50 lakh in a previous year। आगे पढ़ना क्या लिखा है, sum equal to 50% the total gross receipt assessee on account of such profession or as the case may be sum higher than the aforesaid amount। आगे बढ़ देखिए, shall be deemed to be the profit or gain। Ashwini ji, shall be deemed to be the profit and gain, मतलब इतना तो आपको दिखाना ही पड़ेगा 50% अगर आप 50 लाख से कम वाले हैं। वो कहेगा नहीं दिखाते 50%, तो पहले तो अकाउंट्स बनाइए और फिर ऑडिट कराइए। वो कहेगा ये ऑडिट वाला वर्ड कहां लिखा है, इसमें भी लिखा है, और 44AB में क्लॉज डी में जाएंगे तो वहां भी लिखा है। 44AB में जाइए जरा सर, 44AB tax audit का जो है और उसका क्लॉज डी पढ़ लीजिए क्या कहता है। 44AB clause D का पढ़िए, लिखता है carrying on a profession shall, if the profit or gain from the profession are deemed to be the profit and gain of 44ADA and he has claimed such income deemed to be profit under 44D ADA, मतलब कि उसका 50 लाख से कम टर्नओवर है और वो कह रहा है I want to show lower than the profit of the then and his income exceeds the maximum amount chargeable to tax, तो भी ऑडिट कराना पड़ेगा। मेरी बात को समझ रहे हैं? अगर आप 50% आपका 50 लाख से कम है, आप जा ही नहीं सकते, आपको जाना ही पड़ेगा 44ADA में, पर आप नहीं जाना चाहते, मत जाइए। तो फिर आप अकाउंट्स तो बनाएंगे ही, क्योंकि स्पेसिफाइड प्रोफेशन के तो अकाउंट्स बनना कंपलसरी है, और सेकेंडली ऑडिट भी कराएंगे as per section 44AB clause D। Clause D देखिए, ये कंपलसरी ऑडिट है, उसका मैं अभी बाद में बताऊंगा 44AD, लेकिन यहाँ कंपलसरी ऑडिट है, कंपलसरी अकाउंट्स बनाना तो वैसे ही है 44AA में। 44AA में हम अकाउंट तो बनाना कंपलसरी है ही है, वो जो 1.5 लाख से ऊपर तो यार छोड़ो, वे बेकार की बात तो वो है। तो मेरी बात समझ रहे हैं, अगर आप प्रोफेशनल हैं, जो मैंने प्रोफेशन बताए, तो प्लीज अगर आपका टर्नओवर ग्रॉस रिसीट 50 लाख से कम है, 50 लाख से या 50 लाख से कम है, 50 लाख से ज्यादा नहीं है, आपको 50% लेना ही पड़ेगा।
और हर साल लेना पड़ेगा। जिस साल आप नहीं आना चाहते तो अकाउंट्स तो बनाने ही बनाने थे, ऑडिट भी कराना पड़ेगा। वहां लिखा है, और यहां पर भी पढ़ लो 44AD 4 में। 44AD 4 कहता है, notwithstanding anything contained in the foregoing provision of this section, an assessee who claims that his profit and gain from business are lower than the profit or gain specified under section 1, subsection 1, and whose total income exceeds the maximum amount which is not chargeable to income tax, shall be required to keep and maintain such books of account and document and get them audited and furnish a report of such audit under 44AD. So 44AD A subsection 4 ने तो क्लियर कट लिख दिया कि अगर आप 50 लाख से आपका टर्नओवर ज्यादा नहीं है और आप कम दिखाना चाहते हैं और आपकी इनकम 2.5 लाख से ज्यादा है, अरे यार वो तो छोड़ो ना, which is not chargeable to tax. अगर आपकी इनकम 2.5 लाख से ज्यादा या 3 लाख से ज्यादा है तो प्लीज नोट, अकाउंट्स भी बनाने हैं और ऑडिट भी कराना कंपलसरी है। ये पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आया, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूं। आपको मैंने 44 ADA subsection 4 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका उसका अलग है, इसका तो हर साल देखना है और आप जब चाहे बाहर आ जाइए, जब चाहे अंदर चले जाइए, लेकिन बाहर आएंगे तो अकाउंट्स बनाओ, ऑडिट कराओ, अंदर जाना है तो जाओ 50 मिनिमम दिखाओ, 50 मिनिमम है, ज्यादा है तो ज्यादा। अविनाश देख रहे हैं, अविनाश जी देख रहे हैं क्या है कि मतलब 50 से कम है तो ये हो ही नहीं सकता कि आप 50 से कम दिखाएं, 50%, 50 लाख से ज्यादा नहीं है, आपको 50 लाख 50% दिखाना ही पड़ेगा, और नहीं दिखाओगे अकाउंट्स भी बनाने और ऑडिट भी कराना पड़ेगा। हर साल आप अंदर आ सकते हो, जब चाहो 50 दिखा दो, कह दो अकाउंट्स नहीं है, जब चाहो बाहर निकल जाओ, कह दो मैं अकाउंट्स बनाकर ऑडिट करा लूंगा। तो ये है सर, ये पहले पॉइंट समझ लो। ये 44 ADA में लिखा है, 44 AD में ऐसा नहीं है, 44 ADA में ऐसा नहीं है, AD में ऐसा नहीं है। इसमें बिल्कुल क्लियर है कि आपको 50 मिनिमम दिखाना ही दिखाना है। अश्विनी जी, आप मेरी बात को समझ रहे हैं? अश्विनी जी, 50 मिनिमम दिखाना ही दिखाना है, अगर नहीं दिखाओगे तो जरूरी है, अगर 50 ज्यादा दिखाओगे तो भी और जरूरी, आप 70% दिखा दो, 80% दिखा दो, 90% दिखा दो, कोई मना नहीं करेगा। अकाउंट्स बनाने की जरूरत नहीं है, ऑडिट कराने की जरूरत नहीं। ये पॉइंट क्लियर हो रहा है, ये पॉइंट क्लियर हो रहा है सर कि 50 से नीचे वाले को या तो 44 ADA में जाना ही पड़ेगा, 50 या उससे ज्यादा दिखाना पड़ेगा, लेकिन अगर लोअर दिखाओगे तो ऑडिट कराना ही पड़ेगा।
हायर में नहीं है, लोअर दिखाओगे तो कराना। हायर है तो कोई ऑडिट नहीं है। आपने 70% दिखा दिया तो ऑडिट नहीं होना है, 80% दिखा दिया तो ऑडिट नहीं होना है। हाँ, 50 से कम दिखाया ऑडिट होना है। अकाउंट तो दोनों में लिखा हुआ बनना। ये पहले क्लियर कर लो। प्रोफेशनल सोचते हम ऑडिट करा लेंगे क्योंकि हमारे टाइम निकल गया है। अरे टाइम वाइम कुछ नहीं निकला, अगर 50 से ऊपर दिखाना है ऑडिट नहीं कराना। हाँ, 50 से नीचे दिखाना है तो फिर ऑडिट कराना है, और उसकी डेट 31 अक्टूबर होगी। 30 सितंबर प्लस एक महीना रिटर्न भरने की 31 अक्टूबर, ऑडिट रिपोर्ट से 30 सितंबर। ये क्लियर हुआ है अभी अश्विनी जी? प्रोफेशनल के लिए
प्रोफेशनल के लिए। हाँ जी सर, डाउट तो ज्यादा उसमें नॉन प्रोफेशनल के लिए है।
हर डॉक्टर, हर लॉयर, हर आर्किटेक्ट ये मत सोचे कि वो अकाउंट्स बना लेगा और ऑडिट करा लेगा। जी नहीं, अगर उसको तो जाना ही पड़ेगा। कहां? 44ADA में। अगर 44ADA में वो नहीं जा सकता तो उस केस में अगर लोअर है तो है, अदरवाइज नहीं है। ये पहले पास समझ लो तो मैं आगे बढ़ूं। लोअर के लिए है, हायर के लिए नहीं है। कभी सोचो जी मैं 70% दिखा के अब ऑडिट करा लूं, जी नहीं, आपको तो 31 जुलाई लास्ट डेट थी, 31 जुलाई ही लास्ट डेट थी आपकी। ये मेरी बात क्लियर हो रही है सर?
बिल्कुल क्लियर।
कोई और किसी को डाउट हो? एक अंकित सिंगल जी आए, कोई डाउट है तो पूछ ले। कोई चीज पूछनी है पूछिए सर। यहाँ पर हम लोगों को बहुत ज्यादा लोगों के दिमाग में ये डिस्प्यूट है, तभी मैंने कहा एक्ट को खोलो और एक एक लाइन पढ़ो। बोलो जी, कोई पूछने वाला।
सर 44AD का
यहाँ पर बुक्स तो मेंटेन करनी है जरूरी।
एडी बाद में करेंगे, एडीए पहले कर रहे हैं। एडीए की क्वेरी पूछिए
एडीए में बुक्स मेंटेन करनी जरूरी है।
जी। मैंने कब कहा लोअर है तो हायर है तो 50 और 50 से ज्यादा है कोई बुक्स नहीं है। वो आप अपने लिए जो मर्जी बनाओ, आप जीएसटी के लिए जो मर्जी बनाओ, ये किताबें नहीं मांग सकते आपसे।
सर यदि किसी केस
अगर आपने 50 या 50 से ज्यादा दिखाया तो
में 50% से कम दिखा दिया और ऑडिट नहीं करी तो सर?
audit भी है, अकाउंट तो है ही है, ऑडिट भी कराना, वो लिख दिया ना 44 AD ADA 4 में,
नहीं करी, रिटर्न नहीं, रिटर्न फाइल हो चुकी मान लो उसकी कोई मतलब सॉफ्ट, तो अब उस केस में क्या कर सकते हैं जिसकी रिटर्न फाइल कर चुके हैं?
वो 50% दिखा के
नहीं, लेस देन 50% दिखा है।
तो ऑडिट दिखाया तो अभी तो टाइम है ऑडिट करने का, तो रिटर्न को रिवाइज कर देना, ऑडिट कर लो। सितंबर 30 तक तो ऑडिट रिपोर्ट दे
ठीक है।
सर।
सकते हो, अभी तो रिवाइज हो सकते है ना।
और 50% से ज्यादा दिखा के अभी रिवाइज करके 50 से ज्यादा दिखा दे तो?
50 से ज्यादा दिखाओगे तो रिटर्न लेट हो गई, 31 जुलाई थी।
ओके ठीक।
50 से ज्यादा दिखाओगे, रिटर्न रिवाइज करोगे तो कोई बात नहीं, आप दिखा सकते हैं अभी भी।
ओके
50 से कम है तो अभी दिखा दो, 50 से ज्यादा तो वो ये जो revise return substitute the original return तो चल जाएगा, वो भी चल जाएगा।
ओके ठीक है सर।
क्यों जी अविनाश जी, वो भी चल जाएगा कि आपने दी, हमने तो रिटर्न सब्स्टिट्यूट दी, हो जाएगा वो भी। देखिए 50 से ज्यादा दिखाना पड़ेगा, 50 या 50 से ज्यादा। अगर 50 से कम है तो आपने गलत रिटर्न भर दी है, उसमें ऑडिट कंपलसरी है, तो आप अभी भी रिवाइज करके ऑडिट रिपोर्ट 30 सितंबर तक है, कर दो। 30 सितंबर है, नहीं तो आप पे penalty लगेगी बाद में।
सर यहाँ
हाँ जी,
पर 50 से ज्यादा इनकम शो कर दी तभी बुक्स तो मेंटेन करनी पड़ेंगी, क्योंकि 44
नहीं नहीं, पढ़ो ना 44 ADA 4, 50% से ज्यादा करी कोई बुक्स मेंटेन नहीं करनी, क्योंकि आपने मैंने 44 AB भी बताया, उसमें डी में लिखा है if less, और यहां भी लिखा है, नहीं यहां भी लिखा है, अगर आपको ऊपर के प्रोविजन नहीं लगते तो आपको बुक्स लगानी है और ऑडिट कराना है।
कहीं भी नहीं लिखा कि ना करो, कहीं नहीं लिखा। नहीं, वो ऑडिट की बात है, वो ऑडिट की बात है। एक मिनट, लेकिन बुक्स ना लिखने की तो कोई बात ही उन्होंने नहीं की थी।
पढ़िए ना 44 ADA, notwithstanding anything contained in the foregoing provision, assessee who claims lower, who claims lower, उसको अकाउंट्स बनाने, ऑडिट कराने। Who claims higher, उसको कहां लिखा है बनाने। लैंग्वेज को पढ़िए। हमें तो, मैं तो लैंग्वेज पढ़ा रहा हूं क्योंकि मुझे बात करते रहते हैं, क्योंकि सामने पढ़ोगे ना तो हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या।
नहीं, मेरी बात सुनिए, नहीं,
अपने एक्ट नहीं होगा आपको ये समझ नहीं आएगा, इसलिए मैं कह रहा हूं एक्ट खोल लो।
एक्ट खोल कर रखा है मैंने।
अश्विनी जी एक्ट नहीं सामने है तो किताब खोल लो, किताब में है 44 AD ADA।
सर यदि Individual doctor है जिसने अपनी इनकम 2.5 लाख से कम दिखाई, मान लो उसकी रिसिप्ट थी 15 लाख, उसने तो फिर
और ऐसे आदमी को आप जो 2.5 लाख से कम दिखाई वो कोई आदमी है? तो टाइम वेस्ट कर रहे हो।
नहीं।
डॉक्टर किस बात का है, उसकी इनकम 2.5 लाख से कम है। अरे यार किस बात का डॉक्टर है ये? ये डॉक्टर है कि टटपुंजिया है? 2.5 लाख से कम दिखाई। ऐसे ना बोला करो यार, ऐसे क्लाइंट नहीं चाहिए हमें। 2.5 लाख से कम और टोटल इनकम है, हो सकता है कोई लॉस हो उसने सेटअप कर दिया, लेकिन बाकी ऐसा नहीं है, लॉस अलाउड है सेटअप करना, इसलिए पहले बता दूं।
ठीक है सर।
लेकिन ऐसे डॉक्टर की काम क्यों करते हो यार? <laughs> <laughs> काम क्यों करते हो जो 2.5 लाख से कम इनकम वाला है? क्यों जी, मैं अजय अलीपुरिया जी ठीक कह रहा हूँ ना? ऐसे सवाल पूछने का क्या मतलब है?
सर इस बात को मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूँ।
ठीक है सर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है सर।
सेक्शन 44AF होता था एक, उसमें खास तौर पर लिखा था
But sir
वो खत्म हो चुका है
कि आप नहीं, ठीक है, मैं इम्प्लीकेशन वहां से ले रहा हूँ कि वहां पर लिखा था कि आपने 44AA applicable नहीं है। अब जो सेक्शन 44AE है उसमें भी लिखा है कि 44AA नहीं है आपके ऊपर एप्लीकेबल, पर इसमें नहीं लिखा।
सर। सर देखिए, आप 44 ADA 4 पढ़ नहीं रहे कि वो कि लोअर है तो उसका अकाउंट्स बनाने हैं, हायर में तो नहीं लिखा, लोअर है तो अकाउंट्स भी बनाने और ऑडिट भी कराना है।
पढ़ रहा हूँ
और जब 44 AB में जाते हैं तो वहां भी ये लिखा है, तो अकाउंट्स बनाने के लिए आपको यहाँ फ्रीडम मिली है, 44AA में नहीं मिली, 44AA में नहीं है, यहां मिली फ्रीडम आप कि आपको अकाउंट्स नहीं बनाने।
sir
तो उन्होंने लिख क्यों नहीं दिया यहाँ पे कि आप हम तो लिखा नहीं है।
नहीं कर रहा है ना वो
44AE में लिखा है,
AA में लिखा होगा, ठहरिए मैं देखता हूँ।
44AE सबसेक्शन 7 पढ़िए, वहां पर लिखा है।
नहीं जी
44AE में लिखा है, इसमें नहीं लिखा।
सर, ए छोड़ो, A7 पुराने जमाने का, और सुरेंद्र जी वो पुराने जमाने का लॉ है, उसके बाद ये लॉ चेंज हो गए थे, वो 44 A अभी पुराना चला आ रहा है, उसको कोई चेंज नहीं किया है।
नहीं
वहां पर वर्डिंग कुछ और है, यहाँ वर्डिंग कुछ और है, वहां कुछ और है, यहाँ कुछ और है। और वहां पर वो वहां पर तो क्या है कि वहां तो कंपनी को भी अलाउड है, वहां तो चीजें ही और है। वो 10 ट्रक वाला तो किसी भी एसएससी को अलाउड है, यहाँ तो सिर्फ इंडिविजुअल और फर्म को अलाउड है।
नहीं,
ये लैंग्वेज बाद में चेंज हुई है। क्लेम हायर, वहां लिखा था which ever is higher, वहां which ever is higher लिखते थे, ये तो चेंज हुए दोनों इलेक्शन। तो 44 ADA में आप सबसेक्शन 4 में बिल्कुल क्लियर कर दी है कि अगर लोअर होगा तो अकाउंट्स बनाने जरूरी है और ऑडिट कराना जरूरी है। हायर होगा तो आपको अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहां से इंफॉर्म हो रहा है, वहीं से हो रहा है कि अकाउंट्स नहीं बनाने।
ठीक है।
सर, मैं
ठीक है जी, और किसी की क्वेरी है?
sir मेरी है सर।
हाँ जी, हाँ जी, संजू जी,
कुछ ऐड करूं सर इसमें?
सर
हाँ अजय अलीपुरिया जी,
हाँ जी सर, मैं थ्योरेटिकली वो डिस्कशन करनी चाहता हूँ। 44AD and 44 ADA में अगर 2.5 लाख से कम है या कुछ सिचुएशन अराइज होती है कि लॉस हो गया, तब तो फिर ऑडिट भी जरूरी नहीं, मे बी फिर
ना ना अकाउंट नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, वो मान लिया, वो maximum amount total income should exceed theoretically, आप बिल्कुल ठीक है, एग्रीड है, I am not denying.
ठीक है सर, ठीक है ठीक है sir, thank you sir.
वो तो मैंने उसको ऐसे ही डांट दिया अंकित को कि ऐसे आदमी को क्लाइंट रखते क्यों, ऐसे क्लाइंट को रखते हो 2.5 लाख से कम वाले हैं।
ठीक है सर,
अदरवाइज तो अगर लॉस है सेटअप किया तो मैं मानता हूँ, I am not denying that fact.
ठीक है सर, ठीक है जी, ठीक है, thank you sir, thank you sir, thank you.
और टोटल इनकम है, और टोटल इनकम 80C के बाद आएगा, 80D के बाद आएगा, टोटल इनकम है, मानता हूँ, एग्री।
हर जी जी टोटली राइट,
लेकिन ऐसे छोटे छोटे क्लाइंट हमारे पास क्यों लाते हो सर? ये क्या है?
ठीक है सर, चलो मे बी थ्योरेटिकली।
हाँ चलिए, देता क्या होगा वो थियोरेटिकल है, देता क्या होगा वो इतना उसके कम है, उन्हें देना क्या आपको?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जो खुद ही लॉस में होगा हमें क्या देगा सर। ठीक है सर,
प्रॉफिट वाला भी बड़ी मुश्किल से देता है सर, लॉस वाला तो देगा कहाँ से?
हाँ जी हाँ हाँ बिल्कुल
सर मेन क्वेश्चन 44 AD पे है।
आरएम सर ये एडीए खत्म हो जाएगा ना इसी बहाने, तो अच्छी बात है, क्लैरिटी दे रहा हूं, क्योंकि आप देख रहे सब सेक्शन 2, 3 बिल्कुल वही है जो 44 AD में है। अब आ रहा ना सर, 44 AD में भी लिखा है deduction that deemed to have been allowed, 30 to 38 deemed to have been allowed, मतलब आपको जो प्रॉफिट जो लिया वो टोटल 8 मिनिमम है, इसमें कोई डिडक्शन नहीं मिलनी 40 to 38 में। और depreciation deemed to have been claimed, ये मतलब क्या है deemed to have been claimed? Sir इसका मतलब पता क्या है, अगले साल जाकर अगर बाई चांस आप इस सेक्शन से आउट हो गए तो आप कहोगे कि मेरा जो एसेट है मैंने तो पिछले साल डेप्रिसिएशन लिया नहीं था, आपको रिटर्न ऑन वैल्यू निकालनी पड़ेगी डीम्ड टू बी क्लेम्ड, और उसके बाद नई रिटर्न वैल्यू निकालनी। ये दो सेक्शन दोनों में ऐसे ही, सब सेक्शन 2 44 AD में 2 में भी वही लिखा है और 44 ADA 2 में भी लिखा है, कोई लैंग्वेज बदली नहीं है, आप देख लो। Any deduction allowable under section 30 to 38 shall for the purpose of subsection 1 be deemed to have been already given full effect to and no further deduction under this section shall be allowed. फिर भी उन्होंने एक और कहा डिडक्शन, हालांकि 32 में डेप्रिसिएशन आ जाती है, क्या लिखता है? Written down value of the asset of eligible assessee shall be deemed to have been calculated as if the eligible assessee has claimed and actually allowed the deduction. अगले साल की रिटर्न डाउन वैल्यू निकालते हुए अगले सालों की आपको ये नोटिस करना है कि हमने डेप्रिसिएशन आपको अलाउ कर दी है और ये रिटर्न डाउन वैल्यू वो मानी जाएगी। इस साल आप आ गए, हमने कहा जी हमें डेप्रिसिएशन ली नहीं, अगले साल क्या होगा? अगले साल जो रिटर्न डाउन वैल्यू निकलेगी सारी डेप्रिसिएशन निकाल कर तब निकलेगी। ये सब सेक्शन 3 में लिखा है। ठीक है जी, ये क्लियर हुआ अजय जी? क्लियर हुआ दलविंदर जी?
जी सर, जी सर, एकदम क्लियर सर।
ये बिल्कुल क्लियर कर देना। वो 3 क्यों डाला है? अरे 2 में लिखा है 32, 2 में 32 आ जाता है, वो कहता है डेप्रिसिएशन क्लेम, लेकिन आप कहोगे रिटर्न ऑन वैल्यू तो मेरी दो, नहीं, रिटर्न ऑन वैल्यू निकलेगी after you have charge the depreciation. Clear है सर? अब आइए 44 AD 4 में, जिसका लड़ाई झगड़ा बहुत होता है। अब डाउट है, ये मरवा दिया है, ये वाला सेक्शन 44 AD 4 44 ADA में नहीं है। 44 ADA में आपकी चॉइस है, जिस साल जाना चाहते जाइए, नहीं जाना चाहिए तो अकाउंट्स और ऑडिट बनाइए। 44 AD में चॉइस है, 44 ADA में अगर आप लेस देन 50 है, आपकी चॉइस है, अकाउंट्स बनाओ, ऑडिट कराओ, अगले साल फिर वापस आ जाओ, हम कोई मना नहीं करते। Each year is a separate year. लेकिन यहां बीमारी करती, पढ़िए जरा सर, किताब रख के पढ़िए, मैं बता रहा हूं, नहीं तो नहीं क्लियर होगा, प्लीज रखिए।
अब अजय जी अल्पुरी ने रख दी, जब पीछे मैडम बैठी है उनको भी पकड़ा दो किताब ताकि वो भी पढ़ें। मैं छोड़ता नहीं हूं किसी को, ये बता दूं अगर मेरे सामने नजर आ जाए। चलिए क्या लिखता है, वेयर एन एलिजिबल असेसी, जरा ध्यान से पढ़िए, एलिजिबल असेसी बता दूंगा, declares profit for any previous year in accordance with the provision of this section. अगर एक बार आप इस सेक्शन में आ गए, आना कंपलसरी है लेकिन आ गए, अगर आप आ गए and he declares profit for any of the 5 assessment year, अगले 5 साल any of the 5 assessment year relevant to the previous year succeeding such previous year not equal to, आप उन अगले 5 सालों में पांचों साल वही रहना है, वही दिखाना है, मिनिमम 8 और 6। अगर आपने अगले साल जाकर किसी भी अगले 5 सालों में आपने कहा नहीं मैं 8 या 6 नहीं करता, मैं तो मेरा तो प्रॉफिट लोअर है, तो क्या कहता है, he shall not be eligible to claim the benefit of this provision. तो जब जिस साल आप वापस आए, अगले 6 उस साल प्लस अगले 5 साल आप इस सेक्शन में ज्यादा जा ही नहीं सकते। मैं एक एग्जांपल देता हूं, जरा ध्यान से सुनिए। अजय जी सुनिए, 21-22 में मैं 44AD में आया था, आ गया 44AD में आ गया ना अश्विनी जी। 22-23 में भी मैं 44AD में हूं। 23-24 में कहता हूं मेरे इनकम लोअर है, मना नहीं है, कर दो, अकाउंट्स audit वगैरह कराओ, वो करा लेंगे, वो बताता हूं, मैं लोअर हूं। तो आप क्योंकि 5 साल तक आपको अगले 5 साल तक आप दोबारा वापस नहीं आ सकते। हाँ, अगर 44AD में 21-22 में है और अगले 5 साल भी 44AD में जा रहे हैं तो फिर 7वें साल आप बाहर निकल सकते हैं। लेकिन अगर एक बार घुस गए तो 5 और साल वही रहना। अगर आपने उन 5 सालों में कभी भी सोचा मैं बाहर जा रहा हूं तो जाइए, लेकिन फिर अगले 5 साल और अगले 5 साल दोबारा इस सेक्शन में नहीं आ सकते। पहले ये क्लियर हो तो आगे बढ़ूंगा। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, लोगों को समझ में नहीं
पर इसमें सर 2-3 क्वेश्चन आते हैं ना सर, इसमें प्रॉब्लमें आती हैं कि अगर बंदा 1 करोड़ से कम वाला 44AD दिखा रहा था, वो ऑप्ट आउट कर रहा है, तो उसमें क्या करना है, ऑडिट कराना है?
जी सर आपको बताता हूं ना, पहले ये तो समझ लो, पहले ये समझो फिर आगे बढ़ूंगा।
चलो ठीक है।
मैं नहीं ऐसे बोलूंगा। 1 करोड़ से कम या 2 करोड़ वाली बातें बाद में वो वहां लेके जाऊंगा आपको, और आपको कि हाँ मैंने पढ़ लिया, वहां लिखा हुआ है। इंतजार तो करिए, लेकिन वो चीज अलग है और ये चीज अलग है। ये तो ये है कि एक बार आप एंट्री कर गए तो अगले 5 साल भी वही रहना।
आपने 21-22 में दिखाया तो 22-23, 23-24, 24-25, 25-26, 26-27 उसी में रहना। अगर किसी भी असेसमेंट ईयर में बाहर निकलना चाहते हो, आइए, मना नहीं है, लेकिन अगले 6-5 साल फिर वापस नहीं जा सकते। पहले ये समझ लो, फिर आगे बढ़ेंगे। ध्यान से पढ़ो, ध्यान से पढ़ो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक खुद नहीं पढ़ोगे समझ नहीं आएगा, ये मैं आपको बता दूं।
सर फर्स्ट ईयर में तो हर हाल में शो करना पड़ेगा 8%।
सर फर्स्ट ईयर में बात ही नहीं मैं कर रहा, फर्स्ट ईयर अगर पहली बार करें मैं बताऊंगा क्या करना। इंतजार कर लीजिए, इंतजार कर लीजिए सर, एक मिनट इंतजार कर लीजिए।
ठीक
मैं करूं तो ऑलरेडी हो, ऑलरेडी आ गए हुए हैं।
ठीक,
अगर पहली बार भी आ गए तो अगले 5 साल भी रहना पड़ेगा। अगर आप उसमें से बाहर निकलना चाहते तो निकलिए, तो फिर उस साल प्लस 5 और साल वापस नहीं जा सकते।
ओके,
इसका मतलब ये है, बाकी बातें हम बाद में करेंगे, फर्स्ट ईयर है तो क्या होगा।
ठीक है।
क्लियर हुआ सर? ऋषभ अग्रवाल जी क्लियर हुआ? कोई है? ऋषभ अग्रवाल दो है ना, मैं सन ऑफ संजय अग्रवाल नहीं बोल रहा था, अब संजय सर सन ऑफ संजय अग्रवाल जी बोल रहा हूँ। क्लियर हुआ? वो दो ऋषभ अग्रवाल मेरे सामने
संजय जी पावर जैप लेके आए हैं अभी। <laughs> संजय जी पावर जैप लेके वापस आ गए हैं।
है जी। आप पहले बताइए, ये क्लियर हुआ? ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ कि अगर एक बार आप इसमें घुस गए तो घुसते रहिए, पहला साल गिनो और 5 और वही रहना है। अगर उन 5 साल में, अगले 5 साल में बाहर निकल गए तो फिर अगले जो साल प्लस 5 और साल वापस नहीं जा सकते। ये वाला यही है, ये इसमें ऑडिट वॉडिट का कोई चक्कर नहीं है, ये तो पॉइंट अलग है। ये क्लियर हो गया सर सबको? अब पढ़िए sub section 5, notwithstanding anything contained in the foregoing provision. तो foregoing provision में चौथा भी गायब हो गया। Notwithstanding anything contained in the foregoing provision of this section, तो चौथे को भी भूल जाओ। An eligible assessee to whom the provision of subsection 4 are applicable, अगर उसका provision 4 applicable है, and whose total income exceeds the maximum amount which is not chargeable shall be required to keep maintain books of account and get the accounts audited under इतना। अगर आपको सेक्शन सबसेक्शन 4 लग गया, कब लगेगा? जब एक बार आप ऑलरेडी जा चुके हैं, अब बाहर आना चाहते हैं। एक बार आप ऑलरेडी जा चुके हैं और बाहर आप आना चाहते हैं, तो आपको अकाउंट्स भी बनाने, ऑडिट भी कराना है। ये पहली समझ में आ गई। एक बार आप घुस गए, अब बाहर निकलना चाहते हैं, निकलिए, अकाउंट्स भी बनाइए, ऑडिट भी कराइए, अगर आपकी total income maximum amount which is not chargeable to income tax से ज्यादा है। अगर आप उसमें घुसे नहीं तो क्या होगा वो बाद में बताऊं। ये क्लियर हुआ? एक बार आप 44AD में आ चुके हैं, एक बार भी 44AD में आ गए हैं, अब उनके सबसीक्वेंट ईयर जो 5 साल है आप वहां से बाहर निकलना चाहते हैं, निकलिए, अकाउंट्स बनाइए, ऑडिट कराइए, और फिर दोबारा भी आप एंटर नहीं हो सकते 6-5 साल, तब अकाउंट्स और ऑडिट आपको कराना ही पड़ेगा। ये क्लियर हुआ जी? पहले ये क्लियर हुआ? अब धर्मिंदर जी कह रहे थे मेरा फर्स्ट ईयर है, फर्स्ट ईयर है, अगर तो 8% से ज्यादा है तो आप 44AD में जाना चाहते हैं कि नहीं जाना चाहते, ये बता दो। 44AD में नहीं जाना चाहते पहले साल ही, अकाउंट्स बनाने तो जरूरी होंगे, ऑडिट कराना जरूरी नहीं होगा। If it is first year, only first year. और कभी भी आप उधर घुस गए, अगर उसमें घुस गए, एक बार वहां घुस गए तो फिर तो ऑडिट भी कराना जरूरी है। आप घुसना ही नहीं चाहते तो अकाउंट्स बनाने जरूरी है। ऑडिट तो तभी होगा जब अश्विनी जी 1 करोड़ से ऊपर होगा। क्लियर हुआ? अश्विनी जी 1 करोड़ से ऊपर होगा, 1 करोड़ से नीचे का नहीं होगा ऑडिट। अगर आप उधर नहीं जाना चाहते तो आपको 8 दिखाना था, लेकिन अब पहला ईयर है, वो बीमारी यहां आ गई कि पहला ईयर है, क्योंकि 5 वाला कह रहा है 4 में, और 4 कहता है कि एक बार आप घुसे हुए हैं। 5 वाला 4 की बात करता है, अदरवाइज नहीं करता। तो 4 में तो एक बार ही तो आप 44AD में ऑलरेडी हैं। सपोज 44AD में गए नहीं, अकाउंट्स बनाने, ऑडिट तब कराना है जब करोड़ रुपए से ऊपर होगा। ठीक है सर? वैसे तो 10 करोड़ से ऊपर है, अगर वो 95-95 हो जाए तो 10 करोड़ है। अगर 95-95% है दोनों पेमेंट और रिसीट, तो 10 करोड़ तक कोई ऑडिट नहीं है। ये तो 2 करोड़ तक तब है जब 2 करोड़ से नीचे है, और 2 करोड़ से नीचे तो 1 करोड़ से नीचे है तो ऑडिट नहीं कराना, 1 करोड़ से ऊपर है ऑडिट आ जाएगा अपने आप, वो 44AB में पहुंच जाएंगे आप।
सर दो क्वेश्चन है।
क्योंकि आप जरा देखना 44ABE में जाइए। अब जरा आपको मैं 44ABE में ले जा रहा हूं, 44ABE, वो पढ़िए क्या कहता है। Every person carrying on the business shall, if the provision of section 44AD are applicable, अजय जी, प्रोविजन कब एप्लीकेबल होंगे?
हाँ जी जी सर,
जब एक बार आप जा चुके होंगे। प्रोविजन कब एप्लीकेबल होंगे? जब एक बार आप जा चुके होंगे।
जी जी।
वो कह रहा है एक बार आप चले गए, ये are applicable in his case and his income is which is not chargeable income tax, तो कैरिंग ऑन ए बिजनेस, तो उसको ऑडिट कराना है, उसको कराना है। 44AD में आप क्या हुआ, ऑडिटेड बाय अकाउंट, क्या लिखता है, carrying on a business shall if the provision of section 40 applicable. Applicable का क्या मतलब है? आप उससे बाहर आ गए, अगर बाहर नहीं आए तो मना ही कुछ नहीं कर रहा, आप 44AD से बाहर आ गए। अगर एक बार तो ऑडिट में होंगे, अगर बाहर आ गए तो आपको ऑडिट कराना जरूरी। फिर टर्नओवर कोई नहीं देखेगा, फिर टर्नओवर कोई नहीं देखेगा, चाहे 10 लाख का हो तो भी ऑडिट कराना है, 20 लाख का हो तो भी ऑडिट कराना है। लेकिन अगर आप उसमें गए ही नहीं थे तो फिर 1 करोड़ से ऊपर का ऑडिट है, नहीं तो था ही नहीं। हाँ जी,
सर ऑडिट सिर्फ जिस साल ऑप्ट आउट करूंगा उस साल है या आने वाले सभी सालों में ऑडिट लगेगा?
सभी सालों में लगेगा। 44AD कह रहे हैं 5 साल आप एंट्री नहीं कर सकते तो ऑडिट कराना ही पड़ेगा।
ओके,
अगर टर्नओवर कम होगी सर 1 करोड़ से, अगर टर्नओवर 1 करोड़ से कम हो गई।
हर साल है, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक बार 44AD में चले गए, आउट होते ही ऑडिट कंपलसरी। वही तो लिख
सर अगर हम
अगले
रहा है, ई क्लॉज ये लिखता है 44AB, 44AB ई पढ़ो,
एक बार 44AD में चले गए।
अब
अगर कभी हम उस 44AD में गए ही नहीं, हमारी टर्नओवर 1 करोड़ से कम है और हमारा प्रॉफिट भी 8% से कम है,
अकाउंट्स बनाइए, ऑडिट की जरूरत नहीं है।
ऑडिट नहीं होगी
अकाउंट्स बनाइए, ऑडिट की जरूरत नहीं है अगर 1 करोड़ से कम है।
और अगर सब्सिक्वेंट ईयर भी हम ऐसे ही चलते रहते हैं अगर, तो
सर कोई मना नहीं है, हालांकि शेल है, लेकिन यहाँ पर ये गड़बड़ कर गए हैं क्योंकि इन्होंने जहां वहां लिखा है कि 44AD applicable हो तो आपको ऑडिट कराना है। आप बात को समझ रहे हैं? ये यहाँ पर इनके पास ये गलती हुई हुई है, मैंने उनको ऑलरेडी मेंशन कर दिया है। एक तरफ आप शेल लिखते हो कि आपको जाना ही पड़ेगा, लेकिन वो शेल वाला 44AD में तो बिल्कुल क्लियर है, वहां तो लिखा है कि शेल, और वहां पर तो आपको जाना ही जाना, नहीं तो अकाउंट बनाने हैं, वहां तो हर साल बनाने हैं।
एडीए में क्लियर है, लेकिन एडी में एक लूप होल रह गया है ना।
आप समझो ना, वहां पर क्या है मैडम, कौन बोल रहा है मुझे नहीं पता, वहां पर 44, तभी तो एडीए पढ़ाया, 44ADA में तो 50 से कम दिखाओगे, अकाउंट्स बनाने, ऑडिट कराना ही कराना है, उसमें तो शेल का बिल्कुल सही नजर आ रहा है।
पूनम सर,
लेकिन पहले यहां पर भी यही था, लेकिन ये 44AD 4 डालकर ये इन्होंने सारा गड़बड़ कर दी कि 44AD 4 डालकर तो लगता है कि आपको जरूरी नहीं है, अगर आप नीचे ही हैं तो आप अकाउंट्स बनाइए, ऑडिट तब कराना है जब 1 करोड़ से ऊपर हो।
तो ऑल the time में तो ठीक।
लेकिन एक बार वहां घुस गए फिर नहीं हो सकता, एक बार आपने उसका क्लेम कर लिया फिर नहीं हो।
सर। जिस साल ऑप्ट आउट,
यहां आकर लड़ाई है और कोई पॉइंट नहीं। हाँ जी
सर अगर
जिस
सर अगर टर्नओवर 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है तो फिर 8% और 6% की प्रोविजन।
सर 1 करोड़ से 2 करोड़ नहीं है, आप जाना चाहते हैं नहीं जाना चाहते हो?
नहीं, अगर हम ऑप्ट आउट कर
एक बार चले गए नहीं चले गए, पहले बताओ।
नहीं, हम ये 8% में ही है और टर्नओवर हमारी 1 करोड़ 50 लाख है,
हाँ,
तो 8% लगा के कर,
8% में है तो ठीक है ना। है
8% में है तो ठीक है, वो तो चलेगा ना।
क्या हुआ? मैं दोबारा बोलिए, आवाज नहीं आई, दोबारा बोलिए।
टर्नओवर 1 करोड़ के बीच में है ना, करोड़ अगर टर्नओवर 1 करोड़ 60 लाख है तो हम 8% दिखा ही सकते हैं ना।
हाँ जी दिखा सकते हैं।
ठीक है।
अगर एक बार दिखा दिया तो अगले 5 साल भी दिखाना है, नहीं बाहर निकलोगे तो ऑडिट कराना है, अकाउंट्स बनाने।
सर इसमें
सर यदि
सर इसमें मेरा क्वेश्चन है कि जैसे कि हम 8% में 44AD में चल रहे हैं, उसके बाद एक साल हम 44AD से बाहर आ जाते हैं, लेकिन अपना नेट प्रॉफिट जो है ना 8% से ऊपर ही रखते हैं,
हाँ आ ही नहीं सकते, आ ही नहीं सकते, वो तो उसी में रहना।
सर चाहे
अगर एक बार आप आ गए बाहर तो फिर अकाउंट्स बनाने, ऑडिट कराने,
चाहे उस साल हमने नेट प्रॉफिट 8% से ऊपर दिखाया
सर अगर टर्नओवर
और अगले
हो।
5 करोड़ है
5 साल जाओगे नहीं, अगले 5 साल जाओगे नहीं। आप निकलना चाहते हैं निकलिए, चाहे वो ज्यादा दिखा के निकलिए या कम दिखा के निकलिए। वो आपने ये है कि वो आप कह रहे हैं कि एक बार वहां जाए तो आपको वो ऑप्ट करना पड़ेगा। यही तो लिखा है 4 में। 4 में क्या लिखा है?
सर
वहां लोअर वोर नहीं लिखा, वो लिखा है where eligible in accordance with the provision of this section, he declare profit of 5 assessment year relevant period succeeding such year, not in accordance with the provision of this section, he shall not be eligible to claim.
सर, अगर
वो तो कह रहा है कि अगर एक बार चलेगा तो 5 साल भी वहीं रहना है,
sir अगर हम
ओके।
सर अगर हम बाहर आ रहे हैं क्योंकि हमारी टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा हो गई है।
सर
फिर तो आउट है, फिर तो कोई बात नहीं।
अश्विनी जी, अश्विनी जी,
हाँ जी
वो you have not
ये जो question
sir,
gone because of this section.
बीच में पूछ रहे हैं गुरुजी, ऐसे क्या हो रहा है, कोई भी कहीं से पूछ रहा है।
सर क्वेश्चन एक बार आप कंप्लीट कर लो, क्वेश्चन मैं बंद ही कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, आप अनम्यूट करो एक एक करके, जो क्वेश्चन करे पहले हैंड रेज कराओ, ऐसे दिक्कत हो जाएगी।
ठीक है जी,
अब सिर्फ 5 मिनट और दे दो इस सेक्शन में, 2-4 मिनट और दे दो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो चलो सर, काइंडली हैंड रेज करो तो भी करते हैं।
अब उन्होंने सब सेक्शन 6 क्या लिखा है जरा देखो, ये पॉइंट अब पढ़ने वाला है। Sub section 6, the provision of this section notwithstanding anything contained in the foregoing provision shall not apply. ये सेक्शन अप्लाई नहीं होगा। A person, please note the word person, assessee नहीं है, carrying on profession as referred to in 44AA1। अगर आप 44AA1 में कवर्ड हैं तो 44AD आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है। अब मेरे से कई सवाल पूछते हैं जो डिस्प्यूटेड है कि मैं 44ADA में कवर्ड हूं, 50 लाख से नीचे है, लेकिन मैं बिजनेस भी कर रहा हूं, तो क्या मुझे 44AD और 44ADA दोनों मिलेंगे कि नहीं?
आप बात को समझे अश्विनी जी, मैंने क्या कहा? क्योंकि हमारे सेंट्रल काउंसिल मेंबर बैठे हैं और बड़े प्यार मोहब्बत से इन्होंने हमें डेरिवेटिव में काम करने का अलाउ कर दिया कि बेड़ा गर्क तो हमारा होगा ही होगा, call put and call option वाला जो काम डेरिवेटिव का है ये कहते हैं आप कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल।
और डेरिवेटिव का काम होता ही बिजनेस है, डेरिवेटिव का काम होता ही बिजनेस है, और डेरिवेटिव का काम सारा ही चेक से होता है। तो मैं क्या उसका 6% दिखा सकता हूँ? 6 तो मिनिमम है, अगर हायर तो हायर दिखाना पड़ेगा, वो तो बात अलग है। लेकिन क्या मैं दोनों सेक्शन में जा सकता हूँ, 44AD में भी और 44ADA में भी? अविनाश जी जरा इसके ऊपर लाइट डालिए जरा, क्या आपका भी व्यू है या संजय जी का क्या व्यू है?
आईटीआर तो अलाउ करती है सर, आईटीआर तो लेती है, एक्सेप्ट करती है।
आप पहले लैंग्वेज तो पढ़िए, करती है तो कर दीजिए। प्रोविजन
वो अविनाश तो सर पैसे कमाने में बिजी है, अपनी हेल्प डेस्क में बिजी है। संजय जी आप जरा बताइए सर,
क्या लिखता है? Provision of this section notwithstanding anything shall not apply.
Professional income अगर है तो आप 44AD में जा ही नहीं सकते।
इसकी लैंग्वेज तो ये है ना,
बिल्कुल।
लैंग्वेज ये है, लेकिन रिटर्न ले रही है 44AD भी और ADA भी।
रिटर्न ले रही है सर, प्रोसेस भी हो रही है,
तो वो रिटर्न ले भी रही हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता सर।
सर ऐसा है, इसकी लैंग्वेज दो मतलब निकल आते हैं कि आप प्रोफेशन कर रहे हैं तो उसके लिए ये सेक्शन नहीं है, लेकिन बाकी कुछ कर रहे हैं तो क्या है। The visualise नहीं किया था कि प्रोफेशनल बिजनेस भी कर सकता है, उसको पर्पस ही है। अगला देखिए, अगर आप कमीशन ब्रोकरेज अर्न करते हैं तो इसमें जा ही नहीं सकते। अब आपके तीन बिजनेस हैं, एक बिजनेस कमीशन ब्रोकरेज का है, एक बिजनेस आपका कोई और है, तो क्या आप जा सकते हैं? बिल्कुल नहीं जा सकते, क्योंकि सारे बिजनेस टुगेदर होते हैं, सारे बिजनेस टुगेदर होते हैं,
पर वो रिटर्न ये भी ले रही है सर, रिटर्न ये भी ले रही है, रिटर्न ये भी ले रही है और प्रोसेस भी हो रही है,
ये नहीं ले सकते।
ले रही है सर, मैंने भरी है।
नहीं, पर वो तो वहां चेक नहीं लगा, वो गलती है उन्होंने।
सर आप सॉफ्टवेयर से भर रहे हैं,
हाँ जी सर, सॉफ्टवेयर से।
वो सॉफ्टवेयर बड़ा सॉफ्ट होता है,
नहीं नहीं नहीं, वो सॉफ्टवेयर तभी ले रहा है जब ऑनलाइन यूटिलिटी में वैलिडेट हो रही है सर, यूटिलिटी में वैलिडेट हो रही है सर।
वो यूटिलिटी नहीं है, वो यूटिलिटी नहीं है। अब मैं तो, मेरे को तो रिटर्न भरनी आती नहीं, मैं तो अपनी रिटर्न भी अविनाश से भरवाता हूँ, उसने आज मेरी रिटर्न भरी है, सुन रहा होगा, पैसे नहीं लिए, नहीं लिए, नहीं लिए।
नहीं वो सर पैसे कमा रहा है, वो कहीं पैसे कमा रहा
<laughs> अविनाश सुन नहीं रहा है।
है। आप हमें सुनाओ, वो नहीं सुन रहा।
तो मैं ये बोल रहा हूं कि मुझे रिटर्न भरनी नहीं आती है, क्योंकि कंप्यूटर में हम इतने सेवी नहीं है। हमें फॉर्म तो मैंने ही बनाए हैं, लेकिन रिपोर्ट <laughs> रिटर्न मुझे रिटर्न नहीं भरनी आती क्योंकि मैं नहीं, मेरे हिसाब से लेना नहीं चाहिए, क्योंकि एक असेसी के 2-3 बिजनेस टर्नओवर तो इकट्ठा ही होता है मेरे भाई अश्विनी जी, टर्नओवर अलग अलग थोड़ी होते हैं, टर्नओवर तो टोटल गिरा जाता है। तो आप उसका कहोगे वहां ले लो, उसका वहां ले लो, ये मेरे जचा नहीं है, मेरे को नहीं जचा।
पर सर लिया है, मेरा एक कमीशन LIC commission agent था, उसका मतलब 44AD में बिजनेस भी दिखाया है और बुक्स भी बना के उसका उधर।
इसी का कमीशन को भी आपने बिजनेस इनकम दिखाई, अदर सोर्स से दिखा देते, अदर सोर्स से भी तो दिखा सकते थे।
हाँ जी हाँ जी, और वो रिटर्न ले रही है,
मेरे इसके बारे में no comment sir, I can't say any comment, क्योंकि यहां आकर थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, क्योंकि बिजनेस हमें तो बोला गया है टर्नओवर तो इकट्ठा किया जाता है, एक असेसी 3 बिजनेस कर रहा है, टर्नओवर तो एक ही गिना जाएगा टोटल मिलाकर। आप कह रहे हैं एक का टर्नओवर यहाँ ले लो, बाकी का टर्नओवर अलग ले लो, ये एक बैलेंस शीट है दो दो बना लो, एक की बैलेंस शीट देनी पड़ेगी, दूसरे की नहीं देनी पड़ेगी। आपका मतलब तो ये हो गया, इसका तो बैलेंस शीट देनी पड़ेगी, बिजनेस कमर्शियल बिजनेस का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देना पड़ेगा, बगैर प्रॉफिट एंड लॉस की जाएगी नहीं बैलेंस शीट।
दिया दिया सर, दिया है, वो दिया है।
अच्छा, प्रॉफिट लॉस दे दिया
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
और दूसरे का नहीं दिया, इसका
दूसरे का नहीं दिया।
नो कमेंट सर, मेरे को आता नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए।
<laughs>
इंस्टीट्यूट ने कोई गाइडलाइंस इशू करी है संजय जी? सभी टेलीफोन में होते हैं।
संजय जी ये पता नहीं सर अपनी हेल्प कर रहे हैं कि हेल्प डेस्क की हेल्प कर रहे हैं।
संजय जी जरा बात कर लीजिए इधर,
ये एक तो फ्री हो गया, अविनाश तो हो गया, इससे पूछो जरा।
अगर आपने नहीं करना, मैंने अविनाश बोल दिया है कि मेरी रिटर्न भी इसने भरी है, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं आती रिटर्न भरना।
बताओ सर, बताओ क्या हुआ सर, क्या इशू आ गया?
तो यार गुरुजी कह रहे हैं अगर आपका 44AD में है, साथ में आप कमीशन इनकम है उसकी बैलेंस शीट भी भेज रहे हो अलग, दोनों यूज कर सकते हो, 44AD और ADA दोनों यूज कर सकते हो कि नहीं?
सर तीनों कर सकते हैं। मैं 44AD भी डाल सकता हूँ, 44ADA भी डालता हूँ, और मैं F&O का लॉस हुआ या कमीशन इनकम हुई या मेरा कोई एजेंसी बिजनेस है उसकी नॉर्मल बैलेंस शीट भी डाल सकता हूँ
लो जी,
नहीं
सर।
लो जी,
डालना लेना है सॉफ्ट।
आपकी भी डाली है
अब पहले तो मुझे बताइए सॉफ्टवेयर ले रहा है कि कोई यूटिलिटी ले रहा है?
यूटिलिटी ले रही है।
नहीं, यूटिलिटी भी सर, यूटिलिटी भी सर, यूटिलिटी भी ले रही है सर।
सॉफ्टवेयर तो मैं मानूंगा नहीं।
वहां पे है ना, वहां पे क्या होता है, एक यूटिलिटी में एक नेचर ऑफ बिजनेस का ऑप्शन है, उस नेचर ऑफ बिजनेस में we can give multiple businesses.
हाँ,
So there is one business which may be classified as profession, और उसके आगे वो पूछता है कि आप इसको 44 it is normal business, 44AD business, ADA business, AE business, AF business. तो वहां पे हम डाल देते हैं, हाँ वहां पे हम डाल देते हैं प्रोफेशन।
तीनों में जा सकते। टर्नओवर कैसे कैलकुलेट होगा?
सर एक मिनट सर, प्रोफेशन के केस में हम उसमें ADA डाल देते हैं, नॉर्मल जो बिजनेस के केस में 44AD डाल देते हैं, और मेरी एजेंसी और कमीशन के बिजनेस में मैं इसको जो है नॉर्मल बिजनेस में ले जाता हूँ। अच्छा टर्नओवर में सर नहीं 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 सर, प्रोफेशन का अलग
तीनों को मिलाकर 2 करोड़ से ऊपर हो गया तो क्या करेंगे? एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मुझे ये बता दीजिए, तीनों को मिलाकर 2 करोड़ से ऊपर हो गया तो क्या करेंगे?
तीनों का मतलब प्रोफेशन का मिला के
तीनों अलग अलग टर्नओवर लेंगे, पहले ये बताइए मुझे।
अलग अलग। नहीं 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 सर, एक सेकंड, दो चीजें सेपरेट है सर। लॉ एक लॉ अलग है और आप मेरे से पूछ रहे हो कि यूटिलिटी क्या कहती है। सर यूटिलिटी क्या करती है, यूटिलिटी में जो मैं P&L account भरता हूँ, P&L account में मैं जितनी भी टर्नओवर भरता हूँ वो उस टर्नओवर को पकड़ता है, ठीक है सर। अगर मैंने वो वहां पे
तो आप 3 प्रॉफिट एंड लॉस भी दे सकते हो, वो तो 3 प्रॉफिट एंड लॉस भी बढ़ सकते हो, वो तो मुझे मालूम है,
नहीं, वो एग्रीगेट सर, वो नहीं सर, तीन, अगर मैं तीन प्रॉफिट एंड लॉस दूंगा तो तीनों को एग्रीगेट कर लेगा वो
अपने आप करता है।
हाँ अपने आप कर लेता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर मैं कोई 44AD और ADA का टर्नओवर वहां दिखाता हूं, उसको मेरे टर्नओवर में एग्रीगेट नहीं कर रहा वो यूटिलिटी, तो वो
और बाई चांस 2 करोड़ से ऊपर हो जाए दोनों मिलाकर, इधर मेरा 1 करोड़ 60 लाख हो, उधर 50 लाख हो, तो
वही मैं बता रहा हूँ ना सर, जैसे मान सर उसमें हाँ मान लो अगर मेरी बिजनेस की 1 करोड़ 60 लाख है और प्रोफेशन मेरा लेट से 49 लाख है, ठीक है सर, 49 और 160 है अगर, और मैं 44AD लेता हूँ और ADA लेता हूँ, तो मेरे को tax audit में वो नहीं क्लासीफाई करता।
हाँ
वो कहता है कि क्योंकि बिजनेस मेरा लेस देन 2 करोड़ है और प्रोफेशन मेरा लेस देन 50 लाख है, तो दोनों को अलग अलग क्लॉज में ले जाते हुए मेरे को ऑडिट कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये गवर्नमेंट की यूटिलिटी भी कहती है और मैक्सिमम जो सॉफ्टवेयर है वो भी यही कहता
सर क्लैरिटी आ गई आपको, क्लैरिटी आ गई कि वो ये कह रहे हैं कि 44AD और 44ADA दोनों ले सकते हैं।
संजय जी, वो गुरुजी आपसे पूछ रहे थे आपका इंस्टीट्यूट क्या कहता है। संजय जी
सर सेक्शन सुपर माना
वो तो
पूछ रहे थे।
जाना चाहिए।
बिजी थे।
संजय जी।
संजय जी इंस्टीट्यूट क्या कहता है? इंडिविजुअल है आदमी,
इंडिविजुअल है सर। ये जो है ना यूटिलिटी क्या कह रही है इससे कुछ नहीं है, बाकी मैं गाइडेंस नोट को देख के बताऊंगा अच्छी तरीके से। नए वाले गाइडेंस नोट में क्या वर्क किया है या नहीं किया मुझे मालूम नहीं।
जरा एलिजिबल बिजनेस में जाइए, एलिजिबल एसएससी की एलिजिबल बिजनेस देखिए क्या कहता है।
हाँ जी बिल्कुल
Eligible business means any business except 44AE whose total turnover does not exceed 2 crore। अब इसकी वजह से अगर आप सिर्फ बिजनेस वर्ड यूज करते हैं तो बिजनेस का 2 करोड़ देखना है, उसका देखना ही नहीं, और 50 उसका देखना है।
सर, बिजनेस इंक्लूड्स प्रोफेशन होता है सर।
है। नहीं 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 सर,
अरे सर वही तो, लेकिन जहां जहां लॉ चाहता था वहां उन्होंने अलग अलग किया हुआ है। जहां लॉ, ये ना सोचो, लॉ ने बड़ी जगह पर बिजनेस और प्रोफेशन को अलग अलग लिखा है, और ये बात मत मानो जहां बिजनेस कोई वर्ड यूज करके वो बोल रहा है, वहां प्रोफेशन को वर्ड यूज करके वो बोल रहा है।
नमस्ते सर, thank you sir, मजा आ गया सर, मजा आ गया, thank you sir, thank.
ये तो मैं अविनाश के साथ जा रहा हूं कि वो वर्ड बिजनेस यूज कर रहा है, वहां प्रोफेशन वर्ड नहीं यूज कर रहा।
सर मेरी एक
क्योंकि पहले क्या, देखिए एक और चीज बता दूं, एक गाइडलाइन वो आया है, वो क्या कहते हैं, यूटिलिटी का रूल्स आए हैं वो करने के, उसमें 39 टाइप
वैलिडेशन रूल्स है सर, वैलिडेशन रूल्स है वो।
वैलिडेशन रूल है, उसमें एनेक्सर ए में उन्होंने कह दिया किसके लिए 44AD में जा ही नहीं सकते। वो ऐसी ऐसी चीजें हैं जो हम पहले 44AD में ले जाते थे।
हम कहते हैं जो स्पेसिफाइड प्रोफेशन नहीं है उसको छोड़कर 44AD में जाएंगे। हमने यही कहा था ना हमेशा, जो स्पेसिफाइड प्रोफेशन नहीं है तो वहां पर ऊपर एलिजिबल बिजनेस असेसी, क्योंकि क्यों मना किया कि जब यहां पर क्यों लिखा person carrying on a profession, जब ऊपर बिजनेस है तो person carrying on a profession क्यों लिखा अविनाश जी सब सेक्शन 6 में? वहां लिखता है मेरे eligible assessee carrying on eligible business, और बिजनेस को उन्होंने वहां कह दिया, फिर इसको अलग करने की क्या जरूरत थी? ये बताइए ना, अलग क्यों किया प्रोफेशन को? इसका तो बिजनेस इंक्लूड प्रोफेशन। यहां पढ़िए ना, 6 में क्यों डाला प्रोफेशन, इसका मतलब बाकी प्रोफेशन वहां आने चाहिए। अरे आपको बाकी प्रोफेशन कहां डालोगे जो स्पेसिफाइड नहीं है? ऊपर लिखता है eligible assessee eligible business carrying on eligible business. अगर आप बिजनेस की बात सिर्फ करता तो यहां लिखा क्यों है कैरिंग ऑन ए प्रोफेशन? इसका मतलब बिजनेस इंक्लूड प्रोफेशन, जो अभी संजय जी भी बोलते थे। अब आप यहां आकर डिस्प्यूट आ रहा है, आप ऊपर लिखते हो एलिजिबल बिजनेस, नीचे क्यों कहते हो कि प्रोफेशन इंक्लूड नहीं करेगा इसमें? जब वो बिजनेस है तो फिर प्रोफेशन आता ही नहीं इसमें। इसका मतलब बाकी प्रोफेशन आते हैं इसमें,
बिल्कुल आते हैं सर,
आते हैं ना,
बिल्कुल आते हैं। नहीं 44 40 सर, 40 सर, 44 सर, 44 AA वाला प्रोफेशन नहीं आएगा,
तो फिर आ रहे हैं तो फिर उन्होंने 39 का अलग क्यों कर दिया? 44 AA तो मैं अलग कर रहा हूं, वो तो कर ही रहा हूं, लेकिन इस सेक्शन का मतलब है क्योंकि आपने 44AA को अलग किया है तो इसका मतलब बाकी इसी में आने चाहिए।
वो तो आते ही है सर, वो तो उसी में ही आएंगे सर, वो कोई ऑप्शन नहीं है
नहीं, वो फिर वो 39 क्यों कर दिए उन्होंने?
सर। वो देखो
उसमें वैलिडिटी रूल में क्यों कर दिए?
अब सर वो एक अलग मुद्दा है, वो अभी उनसे मैंने बात करी।
सर वो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन है,
हाँ सर बात करनी पड़ेगी
हाँ सर, वो नहीं लेता, 10-15 सेक्शन नहीं लेता, वो 44 ADA में ही लेता है।
सर, वो बात करनी पड़ेगी ना सर, उनसे बात करनी पड़ेगी कि वहां पे ले नहीं रहा, इसमें हम जा नहीं सकते 44 ADA में, तो वो जाएंगे कहाँ, ये तो उनसे पूछना पड़ेगा ना हमें सर। आप समझिए सर, जैसे वहां पे
वो नॉर्मल में जाओ, नॉर्मल प्रोविजन
एक मिनट सर, नर्सिंग होम है सर, अभी इन्होंने जो वैलिडेशन रूल में नर्सिंग होम को 44AD से एक्सक्लूड कर दिया। Nursing home per se is not a profession, ये हमारे पास कोर्ट की जजमेंट्स भी है, सब कुछ है।
हटा दिया ना, प्रोविजन
तो अब मैं नर्सिंग होम चला रहा हूं और मेरी नर्सिंग होम की रिसीट 40 लाख है या नर्सिंग होम की रिसीट 90 लाख है, तो
बिल्कुल है। अकाउंटिंग सर्विसेज को कर दिया,
अकाउंटिंग सर्विसेज को, taxation सर्विसेज को भी कर दिया।
हाँ taxation सर्विस को कर दिया। अब अकाउंटिंग सर्विसेज जो देना है, taxation आईटीपी भी तो देता है, लीगल थोड़ी है वो।
हाँ
Income tax प्रैक्टिशनर जरूरी तो नहीं है लॉयर हो, जरूरी तो नहीं है चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आईटीपी है तो आईटीपी तो आता नहीं वहां पर प्रोफेशन में। यही आजकल डिस्प्यूट होते हैं, ये आंखें बंद क्यों कर लेते हैं, चल 8 तो आया, 6 तो आया, छोड़ो, वो ये करते हैं आंखें बंद। एंड किसी जमाने में मैं ऑडिट अपनी जो वो थी, जो रॉयल्टी इनकम थी, मैं 44AD में लेता था।
अब बताओ क्यों नहीं ले रहा अब मैं, अब बताओ क्यों नहीं ले रहा, पढ़ लो, एलिजिबल असेसी नहीं हूं मैं, क्योंकि एलिजिबल असेसी में लिखा है कि चैप्टर 6 की डिडक्शन मिलेगी तो आप 44AD में जा नहीं सकते।
QQB।
और मैं 80QQB में 3 लाख का डिडक्शन लेता था, वो मेरे को बंद हो गया मिलना। मैंने कहा छोड़ यार ये गड़बड़ हो गया, पढ़ो जरा, पहले ये नहीं था। अब एलिजिबल असेसी पढ़िए, individual, HUF, partnership firm other than LLP। दूसरा पढ़ना जरा, who has not claimed deduction under section 10 10 AA 10 BBA वगैरह छोड़ दो, and under chapter 6A। Chapter 6A C वाली डिडक्शन में 80QQB आता है, आता है ना सर अविनाश जी?
प्रॉफिट लिंक्ड वाली है ये।
वो 3 लाख की डिडक्शन मुझे मिलती है ना, तो मैं पहले मैं लेता था, इन्होंने ये डाल दिया, ये मेरा हट गया, क्योंकि अब मैं जब मेरे को वो नहीं मिलेगा, अगर मैं 44AB में जाता हूं तो मुझे ये नहीं मिलेगा 3 लाख रुपए, तो मैं अब एलिजिबल असेसी हुई नहीं। I am not eligible assessee because I am claiming deduction, लिखा है ना, and define and under clause A वही लिखा है ना, और deduction under chapter 6A who has not claimed deduction। मैं क्लेम ही नहीं कर सकता, अगर 44AD में आता हूं तो मैं 80QQ भी ले नहीं सकता। क्लियर है सर?
हाँ जी सर।
ये वाला पॉइंट देखिए कि एलिजिबल असेसी में आपको चैप्टर 6A की डिडक्शन नहीं मिलनी, लेकिन चैप्टर 6 का सेटअप मिलना है। सेटअप ऑफ लॉस हो सकता है, सेटअप ऑफ लॉस चैप्टर 6 में लिखा है। मेरा हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है, मैं सेटअप कर सकता हूं। मेरा अदर सोर्सेज का लॉस है, मैं इससे सेटअप कर सकता हूं। मेरा और कोई लॉस है, मैं इससे सेटअप कर सकता हूं। कैपिटल लॉस तो कर ही नहीं सकते, लॉस कैपिटल गेन से ही होता है। लेकिन मैं चैप्टर 6 की इनकम वाली डिडक्शन नहीं ले सकता। लेकिन रुकिए, 80TTA और 80TTB इसमें कवर नहीं होती। 80TTA TTB का चैप्टर 6A की सी क्लॉज में नहीं है, वो अलग है। अविनाश जी, 80TTA जो 10,000 है, 80TTB जो 50,000 है, वो मैं ले सकता हूं इसी में रहने के बाद, लेकिन मैं 80QQB नहीं ले सकता क्योंकि लिखा सी आइटम, आइटम सी, पढ़ रहे हैं जरा,
हाँ जी, हाँ जी सर।
वो सी जो है, हेडिंग सी जो है, उसमें वो जो आप जाओगे 80QQB में, वो 80TTQ में नहीं आता, वो CA में आता है।
Under head C.
सर एक चीज आज पढ़ा रहा हूं मैं, पढ़ लो जरा।
बिल्कुल ठीक है, देख लिया सर, देख
देखिए 80QQB के बाद जाना जरा, मैं बताता हूं आपको।
80TTA के ऊपर लिखा हुआ है सर CA।
80TA CA है, ये सी नहीं है, CA है।
हाँ देख लिया।
अब अभिलाष भी आज समझ गया क्या कहानी है।
हाँ
80TT और सी ए और 80TTB भी CA है, तो CA CB ले सकता हूं, CA CA में TTA ले सकता हूं, TTB ले सकता हूं, 80C वगैरह सब ले सकता हूं, लेकिन 80IA से लेकर 80QQB नहीं ले सकता। इसलिए मैं इसमें नहीं जा गया क्योंकि मुझे 3 लाख रुपए मिलते थे संजय जी। लेकिन 80TTA मना नहीं है, 80QQB 80TT भी मना नहीं है, इसमें भी, इसमें मना नहीं है। देख रहे हैं आप, जब पॉइंट नोट कर लीजिए। लोग कहते हैं डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 से, अरे 6A की सी हेडिंग है, हेडिंग सी है, हेडिंग सी है, बी नहीं है। बी वाले हैं 80C से लेकर 80GGC, B है 80C से लेकर 80GGC, C है 80IA से लेकर 80QQB, CA है 80TTA और TTB and 80U। आज Income tax पढ़ रहे हैं सब, पहली बार Income Tax Act खोल के हेडिंग पढ़ रहे हैं आज। संजय जी भी देख रहे हैं और वो भी देख रहे हैं अजय अलपुरिया जी, ये तो पहली बार देखा सी क्या है और CA क्या है और बी क्या है। पढ़ता कौन है Income Tax Act, समझ में नहीं आता पढ़ो तो। लेकिन अब देखो क्या पर्पस है कि TTA allowed है, TTB allowed है, 80C allowed है, CCC allowed है, 80D allowed है, 80E allowed है, 80G allowed है, सब अलाउड है। तब भी मैं एलिजिबल एसएससी हूं, लेकिन 80IA से 80QQB नहीं अलाउड। अब अविनाश यू करने लग गया, देखो यू कर रहे हैं अविनाश, ये क्या हो।
सर ऐसा है सर मैं एक्चुअली देख रहा हूँ सर, 80QQB सिर्फ ऐसी अकलौती ऐसी डिडक्शन है जो इंडिविजुअल और HUF को मिलती है, बाकी सारी डिडक्शन जो है वो कंपनी एसएससीज को मिल रही है।
हाँ करेक्ट करेक्ट, 80RR भी है, नहीं 80RR भी है, 80RRB भी है,
तो ये सर ये गलती हो गई, ये गलती हो गई सर। सर यहाँ पे लिखना चाहिए था 88 chapter 6 of this except 80QQA and QQ लिखना चाहिए था।
नहीं 80RR भी है, 80RR है, 80RRB भी तो है।
RRA वगैरह ये एक्चुअली उनको उन्होंने सोचा कि ये सारी डिडक्शन जो है वो कंपनी और वाले उनको तो 44AD मिलता ही नहीं है।
नहीं, उन्होंने सोचा girish ahuja लेता है इसको, हमने इधर लाओ।
<laughs> वो मैं देख लिया सर, वो ये प्री बजट का संजय जी, ये प्री बजट में आप डाल सकते हो, प्री बजट मेमोरेंडम का पॉइंट है।
अप्रिशिएट कर रहे हैं कि 80C to 80GGC हमें कोई मना नहीं है, आप एलिजिबल एसएससी हैं। 80TTA, TTB, 80U हमें कोई मना नहीं है, आप एलिजिबल एसएससी हैं। लेकिन the moment you go to 80IA to 80QQB, आप यहां से बाहर हो जाते, आप यहां से बाहर हो जाते। ये चीज ध्यान रखिए, ये चीज इंपॉर्टेंट है।
मैं आज वही चीजें बता रहा हूं जहां इंपॉर्टेंट चीजें आ रही हैं, ये चीज आपको बता रहा हूं। तो अब आप एलिजिबल एसएससी देख लिया कौन है, और एलिजिबल बिजनेस भी देख लिया। तो मेरे हिसाब से ये यहाँ कंफ्यूजन है। एक तरफ 2 करोड़ लिखते हैं, ऊपर लिखते हैं कि 44AA का 50 लाख है, लेकिन बाकी का तो 2 करोड़ उसमें आ रहा है। तो यहां पर भी दिक्कत आ रही है कि बिजनेस का मतलब क्या है। ये एलिजिबल एसएससी का बिजनेस देख रहे हैं और वो एलिजिबल है ही नहीं 44AA वाला। ऐसा लिखा कहाँ है कि 44A वाला एलिजिबल नहीं है? वो तो लिखा provision will not allow, provision will not allow है। कंफ्यूजन इसमें जो मैं आपके सामने रखना चाहता था। अब करता जी कोई भी सवाल पूछो।
क्वेश्चन सर, क्वेश्चन ले लें, या फिर उससे पहले क्वेश्चन ले लें संजय जी, या 44 क्लोज ले लें।
कौन सी 44 क्लॉज है? टार
संजय जी का कोई अपडेट है तो उसके ऊपर।
tax audit वाला सर।
संजय जी बताएंगे, मुझे जा छोड़ देना, मुझे मैं ऑडिट करता नहीं, मुझे क्यों डराते हो?
नहीं, आपसे क्वेश्चन है सर जो पूछने हैं अभी।
अभी क्वेश्चन हमें पूछते हैं।
मेरे क्वेश्चन सारे ले लो ना पहले।
गुरु जी के सारे क्वेश्चन पूछ लो, मेरे को बख्शो।
ठीक है सर।
गुरु जी एक क्वेश्चन का आंसर दे दें जरा मेरे को।
हाँ जी,
सर हमने लास्ट ईयर 44AD में गए, इस साल टर्नओवर हो गई 5 करोड़,
हाँ ठीक है,
95% 99% बिजनेस चैनल है,
90,
9% बैंकिंग चैनल से पेमेंट हुई है।
हाँ ठीक है।
तो अब मैं मेरे को ऑडिट कराना पड़ेगा या नहीं कराना पड़ेगा?
5 करोड़ होगा तो ऑडिट क्यों कराना है आपको? आप यहाँ है नहीं
नहीं, चूंकि मैंने पिछले साल 44AD लिया था।
सर। आप एक बार आप 44AD की वजह से बाहर नहीं निकले, आप 2 करोड़ की वजह से बाहर निकले हो।
ओके,
आप 2 करोड़ की वजह से बाहर निकले हो। आप don't not because of lower profit, you have cross 2 crore, you can again come back.
नहीं प्रॉफिट भी मान लो मेरा कम है, प्रॉफिट मेरा 2% है सिर्फ।
और 5 करोड़ है तो 10 करोड़ तक माफ है,
नहीं प्रॉफिट मेरा 2% है,
95% है तो 10 करोड़।
नहीं प्रॉफिट 8% से कम है,
आप 1% दिखाओ, मना कौन कर रहा है? वो तो है
तो ऑडिट नहीं कराना। ऑल्दो हमने 44AD last year ले रखा,
नहीं कराना, क्योंकि आप 2 करोड़ की, आप एलिजिबल एसएससी नहीं हो, आप एलिजिबल बिजनेस ही नहीं कर रहे। 2 करोड़ से ऊपर एलिजिबल बिजनेस कहाँ है? You are not under 44AD
तो 44AD 4 में एलिजिबल असेसी वर्ड यूज किया है, Eligible business नहीं किया।
sir. Eligible 44AD में आपको पॉइंट 0 क्या कह रहा है कि एलिजिबल एससी जब शुरू 44AD करता है सबसेक्शन 1, तो वो तो कहता है carrying on eligible business.
Yes, पर सेक्शन AD 4 में एलिजिबल बिजनेस का रेफरेंस नहीं दे रहा वो।
सर वो एलिजिबल बिजनेस का रेफरेंस लेने की जरूरत नहीं है। वो जरूरत इसलिए नहीं है कि 44AD में डाल दिया गया। वो कह रहा है एलिजिबल एसएससी है, 44AD में कब जाएगा? सुनो वो क्या कहता है, according with the provision of this section, previous in accordance with the provision of this section, in accordance with the provision of this section ही तो जाएगा वो, एलिजिबल बिजनेस होगा तभी तो जाएगा।
ठीक है।
हाँ
सर नेक्स्ट क्वेश्चन ले लें फिर। एक हैंड नहीं
तो सर इसी क्वेश्चन की एक्सटेंशन है कि नेक्स्ट ईयर मेरी 2 लाख से कम, 2 करोड़ से कम हो गई, तो फिर मैं दोबारा आ सकता हूँ?
वापस आ गए, लेकिन आप इसलिए नहीं निकले थे आपके आप 2 करोड़ वाले थे और लोअर वाले थे, आप इसलिए निकले कि आपका तो टर्नओवर 2 करोड़ से ऊपर हो गया था, तो यहाँ रिस्ट्रिक्शन नहीं आएगी।
हाँ, तो वापस आ जाएंगे।
हाँ वापस आ सकते, फिर वही आ गए तो 5 साल वही रहना है।
सर अटेंडीज में से,
हाँ, वो तो बात अलग है।
सर अटेंडीज में से क्वेश्चन है, पंकज महाजन जी का पहला क्वेश्चन ले रहा हूं। पंकज जी आपको अनम्यूट किया है, क्वेश्चन पूछिए अपना जी पंकज जी। Then Kapil Kumar ji आपको अनम्यूट किया है जी, आपका क्वेश्चन है तो पूछिए। नहीं है जी, चलो उसके बाद अक्षित गर्ग जी, अगर आपका क्वेश्चन है तो आप पूछिए जी।
और वो सारे जवाब दे दिए बीच में मैंने।
नहीं नहीं, नमस्कार।
अक्षित जी, हाँ जी,
जी जी जी, नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर इसमें अब जैसे 44AD 1 है, अगर एलिजिबल एसएससी और एलिजिबल बिजनेस अपना प्रॉफिट 8% एंड अबव डिक्लेयर कर रहा है तो वो ऑटोमेटिकली माना नहीं जाएगा कि वो 44AD 1 का बेनिफिट ले रहा है। और अगर वो किसी साल उससे 8% से कम डिक्लेयर करता है तो क्या वो कहना सही नहीं होगा कि वो फिर अगले 5 साल के लिए उसको ऑडिट भी करवाना पड़ेगा?
मैंने तो कहा कराना पड़ेगा, वो तो मैंने कहा है, वो 40 वो लिखा था 5 में कि अगर 4 वाली कंडीशन में आ गया, 4 में आ गया तो अगले साल कराना पड़ेगा।
नहीं नहीं नहीं
उससे तो लिखा है कि अगर 4 की वजह से आप आए हो, पहले 4 ले चुके हो, अब 4 से आउट हो तो उसको भी अपना ऑडिट कराना पड़ेगा।
नहीं नहीं मैं नहीं नहीं नहीं, मेरा सवाल
सॉरी उनका कर दिया जी।
गुरुजी इनका ये कह रहे हैं कि मैं 8% से ज्यादा तो डिक्लेयर कर रहा हूं, लेकिन जो रिटर्न है उसमें मैं 44AD को ऑप्शन नहीं ले रहा हूं, अकाउंट्स बना रहा हूं और मैं चल रहा हूं। तो आपका,
आके कह रहा हूँ वहां शेल लिखा है सर, जैसे 44 AD ने क्लियर कर दिया, 44 AD ने क्लियर कर दिया कि भैया आपको लोअर होगा तो होगा, हायर होगा तो वहीं रहना पड़ेगा, वहां तो क्लियर कर दिया।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
या क्लैरिटी में कमी है, आप कह रहे हो कि मैं 2 करोड़ से कम हूं, मैं हायर प्रॉफिट दिखाकर मैं अकाउंट्स बना रहा हूं, अकाउंट बना लीजिए, कोई मना
बिल्कुल।
नहीं नहीं, 2 करोड़ नहीं, 1 करोड़ होगा सर, 1 करोड़, 2 करोड़ नहीं होगा।
नहीं करेगा। 1 करोड़ ही होगा, लेकिन वो मना नहीं करेंगे सर, वो मना नहीं करेंगे।
हाँ जी, 1 करोड़ में मैं मान लीजिए 90 लाख है।
हालांकि वर्ड शेल है, हालांकि वर्ड शेल है, लेकिन वो नहीं कर रही है, मैं आपको बता दूं।
हाँ जी,
हालांकि वर्ड शेल है, शेल में तो हायर भी आना चाहिए, जबकि 44 ADA में क्लियर कर दिया, 44 ADA में क्लियर कर दिया।
मेरे इनका क्वेश्चन यही है, इनका क्वेश्चन, हाँ जी, इनका क्वेश्चन यही है कि मान लीजिए मैं अकाउंट्स बना रहा हूँ, फर्स्ट ईयर में मेरी 1 करोड़ से कम है, मैं 8% से ऊपर वॉलंटरली अकाउंट्स बना के दिखा रहा हूँ, तो मैंने 44AD को यूज नहीं किया, ये कहना चाह रहे।
ना करो, हाँ कर लो, लेकिन लॉजिकली वहां जाना चाहिए था क्योंकि शेल वर्ड है और शेल वर्ड को 44AD में क्लियर कर दिया अच्छी तरह सब सेक्शन 4 में, यहां पर वो क्लैरिटी नहीं आ रही, क्योंकि दोनों एक ही तरह की लैंग्वेज है, लेकिन वहां पर लैंग्वेज 4 ने मरवाया है, ये 4 सब सेक्शन ने मरवाया है, अदरवाइज नहीं था। 4 सेक्शन कहते हैं कि हो सकता है तो आप आओ ही ना वहां पर, तो वो वाली बात आ रही।
सर इसको अगले बजट में क्लियर करवा दें।
ये संजय जी बैठे हैं।
कपिल जी आपका क्वेश्चन, आपका हैंड रेज है तो पूछिए जल्दी जी, फिर आगे बहुत क्वेश्चन है।
सर प्रोफेशनल के केस में जो पार्टनर्स हैं उनकी अगर सैलरी और इंटरेस्ट 50 लाख से ऊपर आ रही है तो?
सर पार्टनर फर्म कर रही है प्रोफेशन, ना कि पार्टनर कर रहा है। वो तो क्लियर कर दिया उन्होंने, फर्म को मिलेगा, आपका नहीं आएगा वो बिजनेस, वो नहीं आएंगे, आप 44 ADA में नहीं आ सकते, सिर्फ फर्म आएगी, या इंडिविजुअल आएगा या फर्म आएगी, वो नहीं होगा।
यस सर। नहीं, 44AD में नहीं आएंगे तो अगर 50 लाख से ऊपर सैलरी इंटरेस्ट है तो ऑडिट कराना पड़ेगा फिर।
बिल्कुल करना पड़ेगा, पर वो फिर 44 AD में है कहाँ आप?
नहीं, 44AD में नहीं, 44AB, 44AB में आ जाएगा ना वो।
44 AD में तो आप है ही नहीं। हाँ तो एडी में, एडी कैसे आएगा? एडी में कहाँ से आ जाएगा? एडी कहाँ से आ जाएगा?
एबी में सर, एबी में आ जाएगा ना।
अरे स्पेसिफाइड प्रोफेशन एडी में कहाँ आता है यार?
AB sir, America Bombay.
AB में तो आएगा ही, आएगा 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 आएगा।
हाँ, एबी में ही आएगा अपने।
तो
ठीक है।
नहीं नहीं नहीं
50 लाख से वहां ऑडिट जरूरी है ना।
हाँ जी, हाँ जी, उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा ना,
Sir
नहीं सर,
सैलरी इंटरेस्ट के केस में भी एप्लीकेबल होगा।
हाँ जी,
नहीं सर, नहीं नहीं सर, यहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है मेरा।
न्यू बिजनेस कम इनकम प्रॉफिट शो कर सकता है बुक्स
सर sir
एक मिनट अंकल, एक
मेंटेन करके?
एक
मिनट, एक मिनट, आप
एक मिनट
मिनट रविंदर जी एक मिनट सर
क्लोज कर ली है।
अविनाश जी को connect कर।
यहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है सर। जो रेम्यूनरेशन और जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है उसके ऊपर किसी भी तरह का कोई tax audit नहीं लगेगा, because that is not regarded as business receipt. It is only taxable under the head PGBP, but they are not business.
I can agree with you, क्योंकि सेक्शन 28(4) में डाल दिया गया है कि जो जितना डिडक्शन वहां मिला है उतना हम इसको इनकम मान लेंगे।
हाँ, even if my remuneration is 5 crore, yes,
I can agree with you, ये डीम्ड केस है, ये डीम्ड केस है, इसलिए मैं मान सकता हूं।
even if, yes sir, even utility is also acting like this, sir. Even if my remuneration is 5 crore rupees and entire 5 crore is eligible as a deduction to the firm, even in those cases the utility is not asking us to get the accounts audited. So they will be,
अगर आप उससे खर्चा क्लेम करते हैं तो
तो भी सर खर्चा भी क्लेम कर रहा हूं, उसका एक सेपरेट उन्होंने शेड्यूल दिया हुआ है, सेपरेट,
हाँ, दिया शेड्यूल दिया हुआ है।
पर नहीं, संजय जी की डिफरेंट ओपिनियन है।
हाँ सेपरेट,
संजय जी आप क्या कहते हैं?
तो उसमें वो tax audit कराने की कोई आवश्यकता नहीं है।
संजय जी आप क्या कहते हैं?
मेरे गुरुजी कोई एक अभी क्लैरिफिकेशन मैंने पढ़ी थी, मेरे पास अभी इस टाइम नहीं आ रही है, उसमें उन्होंने इस पॉइंट को क्लैरिफाई भी करा है कि भाई ये जो है वो इस केस के अंदर ऑडिट की जरूरत नहीं है, कोई क्लैरिफिकेशन दी है इन्होंने, मैं देख के बताऊंगा।
नहीं, यस,
तो ऑडिट अविनाश को सप्लीमेंट कर रहा हूँ ऑडिट।
तो आप एग्री कर रहे हैं ना आपसे, मैं भी तो एग्री कर रहा हूँ।
हाँ जी, हाँ जी।
नहीं,
दिलविंदर अंकल जी पूछिए एक क्वेश्चन, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन गीता शर्मा जी का है।
सर नहीं, अगर न्यू बिजनेस हो तो हम कम इनकम शो कर सकते हैं बुक्स मेंटेन करके।
हाँ जी, मैंने कहा ना, क्योंकि प्रॉब्लम वो है, वो 44AD 4 की बात करता है, वैसे शेल है, लेकिन वो कह रहा है कि जब आप फर्स्ट ईयर हैं अकाउंट्स मेंटेन कर लीजिए, ऑडिट लिखा नहीं है। ऑडिट तो तब लिखा जब एक बार आप 44AD में जाएंगे, तो उससे पहले तो लिखा ही नहीं है।
सो इसका मतलब जब तक बुक्स मेंटेन करते हैं हम 8% से कम शो कर सकते हैं।
हाँ, पहले एक बार चलेगा फिर नहीं,
हाँ, जब तक बुक्स लिखते हैं, चाहे 8 साल हम कम शो करते रहे बुक्स लिख के।
एक बार हाँ चलेगा तो नहीं। बुक्स लिख के तो मना नहीं कर, वैसे तो लीगली तो वहां शेल लिखा है, लेकिन वो कहते हैं शेल का समटाइम्स में आता है, वो ये बोल देते।
हाँ, बस यही प्रॉब्लम है। सर अगले बजट में इसको जरूर रेट्रोस्पेक्टिव सही करवाएं।
हाँ, मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ जी, ऑलरेडी
गीता शर्मा जी अपना क्वेश्चन पूछिए।
हाँ जी,
डिस्कस कर चुका हूँ। वो शेल को कहते कहते थे ऑप्शनल है, अरे मैंने कहा तो शेल को लिखता है फिर ऑप्शनल है तो अच्छा देखेंगे, फिर वो भूल जाते
गीता,
एक क्लॉज और डाल दें, इसको ऐसे ही रहने दें, नीचे और एक बात लिख दें ये वाली क्लियर करने के लिए।
हैं। अरे हम तो 9 ये 4 भी हटवाना चाहते हैं।
<laughs>
जैसे जब 44ADA है कि जब चाहो जब चाहो चले जाओ, तो यहाँ पर भी यही होना चाहिए, जब चाहो जब चाहो चले जाओ, ऑडिट
नमस्कार सर। नमस्कार सर।
बिल्कुल।
करा लो।
हाँ जी गीता शर्मा जी क्वेश्चन पूछिए अपना।
क्यों ये रिस्ट्रिक्शन डाल रखी है हमें? ये जबरदस्ती डाली गई है, पहले ये नहीं था, पहले वही
अच्छा सर,
आप।
था।
हाँ जी गीता जी क्वेश्चन पूछिए अपना।
हाँ नमस्कार सर। सर मेरे क्वेश्चन ये है कि जैसे बिजनेस कमीशन है तो उसको हमें टर्नओवर में लेना चाहिए कि या इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में?
नमस्कार।
Because अगर हम उसको टर्नओवर में लेते हैं तो
नेचर ऑफ बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है जी कमीशन का क्या आपका रेगुलर एक्टिविटी है। One single transaction can be called business if there was an intention to buy and sell, कहते हैं series of transaction may not be called business.
नहीं sir, it is
तो ये मुझे नेचर नहीं पता ना क्या है, ये तो वो 31 मार्च वाली entry का नहीं है मुझे,
sir nature sir it's a sort of sir target achieve करने पे बिजनेस कमीशन मिलता है,
वो तो बिजनेस है, वो मैं कहा कभी 31 मार्च वाला समझ रहे हो।
बिजनेस है। नहीं sir, so that will be in the turnover. <laughs>
Sanjay ji हंस रहे हैं 31 मार्च वाले में, मैंने तो कुछ कहा नहीं।
Thank you sir, thank you.
हाँ जी नरेश जी अपना क्वेश्चन पूछिए। नरेश कपाई जी, नरेश जी। उसके बाद गगनदीप सिंह जी अगर आपका क्वेश्चन है तो पूछिए जी।
सर मेरा क्वेश्चन है सर, जैसे अगर कोई एक असेसी एक पर्टिकुलर ईयर में 44AD के लिए ऑप्ट करता है, लेकिन उसका मान लो एक साल बाद
आपने वर्ड ऑप्ट कहा है, अब
नहीं, मतलब वो मतलब उसमें आ जा नहीं वो मतलब 44AD ही फाइल करता है सर, वो 44AD ही फाइल करता है, लेकिन ड्यू टू सम क्लैमिटी या हेल्थ डिसऑर्डर उसका बिजनेस एक साल में नहीं रहता है, तो वो सपोज जॉब करने लगता है और ITR 1 file करता है, तो सर अगर इन the next 5 years अगर वो दोबारा से कोई बिजनेस स्टार्ट करता है तो वो क्या IT 44AD के लिए?
है। हाँ अगर उसने बिजनेस बंद कर दिया है, कोई उस पर है, प्रूफ है, बिजनेस बंद कर दिया तो फिर तो अलग बात है।
हाँ जी,
अगर वो बिजनेस कंटिन्यूटी में है तो अलग बात है।
हाँ जी,
If the business has been completely closed then he is a different assessee.
हाँ जी। Sir यही तो प्रॉब्लम है, बिजनेस क्लोजर का सिवाय जीएसटी के और कुछ नहीं होता। अगर जीएसटी रजिस्ट्रेशन है तो जीएसटी सरेंडर है,
Sir आपको और जीएसटी सरेंडर कर दिया, बिजनेस क्लोज हो गया, दोबारा फिर शुरू कर दिया।
लेकिन उस केस में सर अगर जहां पे रजिस्ट्रेशन नहीं लिया हुआ है जीएसटी का, उस केस में वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा ना प्रूव करना।
सर वैसे सारी चीजें आप पूछते हैं क्योंकि ये जो सेक्शन 44AD वाला है ना, ये तो गलत काम के लिए है।
<laughs>
सही काम को तो वो कुछ कहते ही नहीं है, चाहे अकाउंट बना लो चाहे ऑडिट करा लो। ये तो वो वाले लोग हैं जिन्होंने ना खाया ना पिया, 8% दिखाया।
सर वाकई कहीं ऐसे ही है कि मतलब अब मैं,
अरे मेरी क्लियर बात बोल देता हूं मैं, खाया पिया कुछ नहीं और 8% दिखा दिया, वो वाली बात है।
हाँ जी।
ये जो बैठे बैठे आप करते रहते हैं, चल 8%, चल आगे चल आगे, उनके लिए ये है, अदरवाइज तो ये उसके लिए नहीं।
सर एक क्वेश्चन और आया है
आजकल 8% कमाना आसान काम नहीं है, मैं आपको बता दूं। नेट प्रॉफिट 8% कहाँ होता है?
सर, एक क्वेश्चन आया है कि अगर 1 करोड़ से कम हम ऑडिट कर रहे थे पिछले सालों में, अब इस बार नहीं करना चाहते तो फिर क्या प्रोविजन है सर?
कौन से 1 करोड़ से कम कर रहे थे?
अब वॉलंटरली ऑडिट कर रहे थे सर,
<laughs> हमने रिक्वायरमेंट की बात मुझे ना करो, law each year is a separate year, आप करते थे करते रहो, लेकिन उसकी ऑडिट की रिपोर्ट कैसे चली गई? वो उसके लिए 31 अक्टूबर डेट नहीं दी। ये बात बता दूं, आप ऑडिट कर रहे हो तो थोड़ी है, he is required to get his accounts audited, he is not required to get his account audited under this law और अंडर एनी अदर लॉ। ये ऐसा नहीं बनाओ मुझे, कंपनी का ऑडिट कंपलसरी है, तो he is required to get his accounts audited under 44, under this law और अंडर एनी अदर एक्ट तो है।
क्वेश्चन आया है सर।
अब रिक्वायर्ड नहीं है तो आप जबरदस्ती करके कहो जी मैं सितंबर कर दूंगा, अक्टूबर कर दूंगा, हाथी निकल जाते हैं, जब पकड़े जाओगे तो देख लाऊंगा, और तो कुछ नहीं। मैं तो ये कह
हाँ जी सोनिया जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है। हाँ जी,
8% केस तो निकल ही जाते हैं।
हाँ जी, आपका हैंड रेज था जी सोनिया, सोनिया डबल लिखा हुआ है जी आपने।
नरेंद्र जी में दो बार से लिखा हुआ है, ऐसी बात नहीं है।
Then उसके बाद नहीं विनायक बंसल जी, हाँ जी आप पूछिए क्वेश्चन जी। सोनिया जी हाँ जी पूछिए। हेलो, आपका अनम्यूट ही है जी।
हेलो हेलो।
विनायक बंसल जी आपका भी अनम्यूट है जी।
देखा है उन्होंने ITR 1 देखी अदर इनकम।
हाँ जी विनायक जी।
हाँ जी गुरुजी नमस्कार।
जी नमस्कार।
सर जो हम फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन डालते हैं, cash in hand, stock in hand, अगर स्टॉक नहीं लिखते इसका कोई फर्क पड़ता है या नहीं लिख पड़ता?
बहुत फर्क पड़ता है,
40
वो जीरो लेके जाएगा यूटिलिटी में,
बहुत फर्क पड़ता है। अगले साल आप ये नहीं क्या ये पढ़वा ये डलवाया क्यों गया, आप ये ना कह दो कि जी मेरे पास तो स्टॉक था और मेरा तो
सर अकाउंट्स, मेरे अकाउंट्स मेंटेन नहीं है आज की डेट में, मेरे को नहीं मालूम एस्टिमेट स्टॉक कितना है।
बेकार की बात मत करो विनायक जी, बिजनेस कर रहे हो और आपको पता नहीं आपके पास कितना स्टॉक है। क्या किताबें बनाना जरूरी नहीं है, स्टॉक की वैल्यू आती है, ऐसे मत कहो, ये बेकार की बात है।
अदरवाइज वो जीरो ले जाएगा सर, अदरवाइज वो जीरो लेके जाता है यूटिलिटी में।
वो तो जीरो डिफॉल्ट से लेगा, डालना ही पड़ेगा। ये नहीं है कि मुझे अकाउंट, मैं अकाउंट नहीं बनाता था, मुझे अकाउंट मेरे को पता नहीं है आपकी जेब में कितने पैसे हैं, क्योंकि आप अकाउंट नहीं बनाते तो आपकी जेब में पैसे नहीं पता कितने हैं, सब पता है सर, आपको सब पता है कि आपके पास क्या है, किससे क्या लेना है वो नहीं पता आपको, डेटर कितने हैं आपके, आपके क्रेडिटर कितने हैं, सब पता है आपको, देना क्या है लेना क्या है। इसलिए मांगे हमने डेटर क्रेडिटर, इसलिए मांगे कि बाद में आप कह दो कि सर वो तो मेरे पुराना था, मैंने इस बार पैसे ज्यादा बैंक में पड़े हैं, वो पिछली वजह से आए हुए पैसे, इसीलिए तो मांगे डेटर क्रेडिटर और कैश, इसलिए मांगे आपसे।
हाँ जी
और आगे तो फंड फ्लो भी मांगेंगे, इंतजार कर लो, अगला फंड फ्लो आना है।
आनंद जी और सोनिया जी, आपका भी हैंड आपने अलाउ टू किया हुआ है, तो आप पूछ सकते हैं जी question. Anand Agarwal ji, then Purushottam Bohra ji, Rushil Gupta ji, अगर किसी का क्वेश्चन है तो पूछिए सर।
सर। सर मेरा डाउट था कि अभी ये जो नॉन स्पेसिफाइड प्रोफेशंस रहेंगे, so whether they can go under 44AD?
Sir मेरे हिसाब से यस, लेकिन अब इन्होंने वो जो वो डाला है, मैंने आपको वो जो वैलिडिटी रूल्स, उसमें जब फॉर्म 5 आया तो उन्होंने एक नोटिफिकेशन डाला हुआ है वैलिडिटी रूल, उन्होंने वहां पर एक लिस्ट दे दी इतने 39 आइटम्स की कि ये वाले नहीं जा सकते, बाकी जा सकते। तो हो सकता है वो टिक ही ना हो आपके यहाँ, वो वाले देख लो जो नोटिफिकेशन आया हुआ है।
हाँ जी, next sir Jagmohan Singh ji.
Sir ऐसे है, एक कोई असेसी है, उसने 8 लाख रुपया कमीशन लिया किसी बिजनेस से, प्रोक्योर करके दिए थे।
आप ये बात कि 8 लाख कमीशन ली है,
वो 8 लाख रुपया।
जगमोहन जी कमीशन ली नहीं है, कमीशन उसको मिली है।
हाँ जी, चलो जो भी है लोग
नहीं नहीं जो भी है, नहीं ये नहीं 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 नहीं, मैं वो 8% दिखाता है या 10, वो 5 लाख इनकम दिखाता है, दिखाते नहीं है, उसने 5 लाख कमाई है, हैं?
नहीं, वो कमीशन वो अदर सोर्स में डाल सकते हैं, वो अदर सोर्स में डाल सकते हैं, अदर सोर्स में डाल सकते हैं या बिजनेस में डालेंगे?
वही वाले मैंने बताया, क्या ये रेगुलर एक्टिविटी है, सिस्टमेटिक एक्टिविटी है,
रेगुलर नहीं है, वन टाइम है, वन रेगुलर नहीं है।
वन टाइम है, तो फिर समझ 31 मार्च वाली है ना।
हाँ जी।
वो चल सकता है, जो दिखाने में मना नहीं है। इनकम दिखा रहे हो तो हेड गलत हो जाए तो मना नहीं होता, हेड गलत हो तो मना नहीं होता।
अगर अदर सोर्सेज में सर, अगर अदर सोर्सेज में दिखाएं तो 25-30% उसमें खर्चे क्लेम कर सकते हैं।
वो तो बिजनेस में भी कर सकते हैं, एक्चुअल है जो खर्चे कर दोनों तरफ कर सकते हैं। वो तो आपको प्रूफ देने खर्चे हुए, ऐसे नहीं है कि आप अपनी मर्जी से एस्टिमेटेड खर्चे डाल दें। खर्चे के आपके पास प्रूफ होना चाहिए तो हो जाएगा। अकाउंट बना रहे हैं तो फिर खर्चों का तो रिकॉर्ड होना चाहिए ना, जब अकाउंट्स नहीं है तो फिर खर्चों का रिकॉर्ड नहीं होता।
मनीष जी क्वेश्चन। हाँ जी मनीष जी अपना क्वेश्चन पूछिए, मनीष कुमार जी।
हाँ सर। सर अगर कोई ऐसे कोई कॉलेज में कोई प्रोफेसर है तो उसको सैलरी इनको मिल रही है और वो कहीं पर लेक्चर लेने जा रहे हैं तो वहाँ पर थोड़ी बहुत इनकम हो जाती है, अदर सोर्स में डाल सकते हैं?
अदर सोर्सेस, other sources, other sources दिखाते हैं, पेपर चेक कर रहे हैं अदर सोर्सेस।
Okay okay.
हाँ जी मेरे ख्याल में अतुलपुरी जी आपका क्वेश्चन था, आप पूछिए सर। तो अगर किसी का क्वेश्चन है तो काइंडली हैंड रेज कर दे, क्योंकि इस टाइम हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा कि हम 48 QA में क्वेश्चन पढ़े हैं, सबको पढ़े हैं, क्योंकि मैक्सिमम के आंसर हो चुके हैं। अगर फिर भी किसी का है तो वो काइंडली हैंड रेज कर दें। सुनील मित्तल जी आप एक एक करके काइंडली एक ही क्वेश्चन पूछें। हाँ जी सुनील मित्तल जी,
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जो पार्टनरशिप फर्म है उसमें जो 8% है वो आफ्टर रेमुनरेशन और पार्टनर इंटरेस्ट लेना है या बिफोर देखना है सर?
तो दोबारा बोलिए, मैंने क्वेश्चन सुना नहीं, कोई बीच में आ गया था। हाँ
पार्टनरशिप फर्म में जो 8% की लिमिट है सर, जो 44AD है, उसमें जो 8% है वो after partners remuneration and interest.
अरे नहीं नहीं, वो डिडक्शन नहीं मिल रही, deemed to have been allowed, वो तो बना कर दिया, क्लॉज भी हटा दी, उसमें प्रोवाइजो हटा दिया,
आफ्टर रेमुनरेशन।
वो नहीं है। 8 तो नेट है, वो समझो कि deemed to have been allowed, all 30 to 38 deemed to have been allowed.
हाँ जी
आप पॉइंट समझ गए? तो वो 30 37 में आता है, तो वो बिल्कुल नहीं, ना ना।
ऋषभ जी अपना क्वेश्चन पूछिए।
सर हमारा एक ट्रेडिंग बिजनेस है, हम 44AD ले रहे थे, 80 लाख की सेल है हमारी। तो इस साल क्या हुआ, डेरिवेटिव्स में हमारा 12 करोड़ टर्नओवर आ गई है, तो उसमें हम tax audit के लिए टर्नओवर क्या लेंगे?
सर tax audit की टर्नओवर आप कभी अपनी अपनी ऑडिट की वो पढ़िए, जो इनके जो गाइडेंस नोट है उसमें लिखा हुआ है हर प्रॉफिट का, हर ट्रांजैक्शन का प्रॉफिट अलग निकालिए, हर ट्रांजैक्शन का लॉस निकालिए। इनकम तो नेट होगी, लेकिन for the purpose of turnover all negative, all favourable and unfavourable दोनों को जोड़ दीजिए, उसके बाद होगा। अभी संजय जी कुछ कहना चाहते हैं?
सर वो कर दिया हमने, टर्नओवर हमारा 12 करोड़ आ गया, उसके एलिजिबल टर्नओवर 12 करोड़ है। जो टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में हमने टर्नओवर रिपोर्ट करनी है वो अब हम कितनी 12 करोड़ प्लस 80 लाख, 12 करोड़ 80 लाख रिपोर्ट करेंगे कि ओनली 80 लाख रिपोर्ट करेंगे?
हाँ, 12 करोड़ 80 लाख, लेकिन प्रॉफिट लॉस जब बनाएंगे ना, इनकम राइट साइड में आएगी, खर्च लॉस लेफ्ट साइड में आएगी।
ओके, वहां पे टर्नओवर नहीं आएगी,
वहां टर्नओवर वो नहीं आएगी, वहां टर्नओवर आ ही नहीं सकती, वो तो पर्पज ऑफ वो है लिमिट निकालने के लिए, that is only for the purpose of
ठीक है। और जो मेरी
पर Sir ये बड़ा कंफ्यूजिंग है।
calculating limit.
अगर कल को उन्होंने क्लोज 40 से, नहीं संजय जी, अगर कल को क्लोज 40 से उन्होंने उठा के कह दिया कि जी आपने रिपोर्टेड टर्नओवर कम दिखाई है और वहां पे आपकी डबल है, तो वो तो नया क्लेश पड़ जाएगा।
Sanjay ji से पूछो ना यार, संजय जी बैठे हैं पहले,
नहीं अश्विनी जी, आपका एनेक्सचर जाता है tax audit रिपोर्ट में, वहां टर्नओवर जाती है। और दूसरी बात ये ऋषभ, वो जो आपको टर्नओवर लेनी है, एक फॉर्म 10DB निकालता है ब्रोकर, वैसे वो कंपलसरी नहीं है, उससे ही टर्नओवर निकल जाती है। तीसरा, जो आपने तो कैलकुलेट कर ली, एक पॉइंट अभी हमारी काउंसिल में 12 या 13 तारीख को आएगा, एक डिस्कशन चल रहा है, क्योंकि डेरिवेटिव के अंदर क्या होता है कि आपको या तो प्रीमियम मिलता है या आप पैसे देते हैं, तो आपका जो लॉस है वो आपके प्रीमियम से ज्यादा नहीं हो सकता, आपका कम ही होगा, और प्रॉफिट जो है वो आपको ज्यादा हो सकता है। तो हमने जो इसमें लिख रखा था, इनफैक्ट ये स्पेकुलेशन वालों के लिए लिख रखा था कि ऑल फेवरेबल और अनफेवरेबल को जोड़ के टर्नओवर बनाओ। डेरिवेटिव के अंदर ये दोबारा से एक पॉइंट डिस्कशन में चल रहा है कि प्रीमियम जो है वो टोटल जो है टर्नओवर मान लो, क्योंकि प्रीमियम जो है अगर उसके बाद लॉस होता है तो वो प्रीमियम ही मैक्सिमम टर्नओवर है, लॉस उसमें जोड़ना नहीं चाहिए।
वो प्रीमियम वाला लॉस होगा, करेक्ट,
अगर प्रॉफिट होता है प्रीमियम से ओवर एंड अबव तो वो टर्नओवर में जोड़ लेना चाहिए।
वो ऐड कर लो।
ये इशू चल रहा है, इस पे अभी जो है 12 या 13 तारीख में फाइनल होगा,
ये संजय ये बिल्कुल करेक्ट चीज है, ये बिल्कुल करेक्ट चीज है।
तो इसको करेक्ट करने का विचार चल रहा है।
नहीं पर सर क्या होता है कि कई बार आप कैरी ओवर करते हो तो फिर भी तो होता है, कैरी ओवर करने पे आ जाता है।
सर वो M2M ही होगा, कैरी ओवर करेंगे तो M2M से ही करेक्ट करेगा ना, अगर कैरी ओवर ट्रांजेक्शन तो कंक्लूड करेगा ना, वो
हाँ नहीं, कैरी ओवर नहीं होता, नहीं करते, कैरी ओवर कर लेते, मुझे नहीं आता, मैंने कभी किया नहीं, पर मैंने सुना यही है कैरी ओवर होता है।
कुछ भी करेगा। ये मुझे ज्यादा नहीं पता।
नहीं सर,
हाँ जी, ये आप single साहब बोलना चाह रहे हैं।
राइट, ठीक है, thank you sir.
नहीं सर,
सर इसमें क्या है, एक और चीज है सर संजय जी, इसमें दो इशू हो रहे हैं। पहली बात तो सर जो कैरी ओवर होता है ना, वो कैरी ओवर टेक्निकली ये होता है कि जैसे मान लीजिए मेरा एक्सपायरी है, मंथ एंड का एक्सपायरी है, और उसको मैं अगले महीने की एक्सपायरी पे कैरी ओवर करता हूँ, तो उस केस में क्या होता है, मेरा जो डिफरेंस होता है, मान लीजिए आज मेरी कॉल या पुट ऑप्शन जो भी चल रहा है वो 22 रुपए का चल रहा है, और वो मैं अगले महीने का कैरी ओवर करता हूँ, और अगले महीने का वही कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन वो मान लीजिए वो 21 रुपए का चल रहा है या 24 रुपए का चल रहा है, तो मैं जब कैरी ओवर करता हूँ तो कैरी ओवर करने में उतना ही डिफरेंस जो है मुझे देना पड़ता है। This is one. अब यहाँ पे सर एक इशू ये आता है कि मान लीजिए मैंने एक अगस्त को अगस्त एक्सपायरी का ऑप्शन लिया या पुट ऑप्शन लिया या कॉल ऑप्शन लिया, जो भी लिया, I am a writer also, I am a purchaser also, कोई भी एक चीज हो सकता हूँ। मैंने आज लिया एक तारीख को और 5 तारीख को बेच दिया, तो सर इसमें क्या होता है, मेरा आज अगर मान लीजिए प्रीमियम 50 रुपए है और जब मैंने 5 तारीख को बेचा तो प्रीमियम हो सकता है 40 रुपए हो, हो सकता है प्रीमियम 60 रुपए हो, दोनों चीजें हो सकती है। तो सर इसमें क्या होता है कि जो शेयर का प्राइस होता है, शेयर का प्राइस वो अगस्त एक्सपायरी पे पता चलेगा कि क्या है। तो जो प्रीमियम में लिया दिया सर, ये भी तो डिफरेंस जो है, ये डिफरेंस के ऊपर अब कैलकुलेट कैसे होगी? There are few people who are saying कि भाई प्रीमियम, क्योंकि प्रीमियम मैंने जब लिया ऑप्शन तो 50 रुपए का था, जब मैंने ऑप्शन को बिफोर एक्सपायरी बेच दिया तो या तो वो 40 रुपए का बेचा या 60 रुपए का बेचा। So ultimately what I get is only the difference which is 10 rupees either profit और 10 रुपीज आइदर लॉस। तो इसमें सर टर्नओवर कैसे निकलेगी? The few people who says कि हायर 50 का लेके 60 का बेचा तो 60 हायर हो गया, और इसमें क्योंकि 10 का प्रॉफिट होगा तो 10 और जोड़ दो तो 70 रुपए is the turnover. या लॉस हो गया तो 50 का 40 में बेचा तो 50 रुपए में 10 रुपए जोड़ के 60 रुपए की टर्नओवर होगी। तो ये चीज सर क्लैरिफिकेशन चाहिए कि कैसे क्लैरिटी होगी।
ठीक बिल्कुल
चलो सर, अर्पित जी अरोड़ा जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सर पूछिए।
ये अविनाश, ये अपने इश्यूज जो हैं, ये जो डेरिवेटिव वाले हैं, क्योंकि ये फ्लैग हुआ हुआ है इशू गाइडेंस नोट में, इसको दे दो तो मैं वहां ले लूंगा इसको।
ठीक है, मैं आपको बना के भेजता हूँ सर, ये ऑप्शन बना के भेजता हूँ कि 1 में क्या होगा, 2 में क्या होगा, 3 में क्या होगा।
सर इसमें जो कंपल्सरी आपको डिलीवरी मिलती है ऑप्शन इन the money में, उसमें भी बताएं कि प्रीमियम को अलग से लेना है या जो डिलीवरी जिस रेट पर हमें आती है
अलग अलग कोई मतलब नहीं है प्रीमियम का सर,
प्रीमियम इनकम बन जाएगी।
नहीं नहीं सर, नहीं, इन the money में मिलता है sir premium, in the money में प्रीमियम मिलता है
नहीं, मैंने मान लो एक ऑप्शन पुट ऑप्शन सेल की, तो बाद में वो इन the money होगी तो मेरे को प्रीमियम तो मेरे को मिल गया, पर मेरे को जो बिल है वो मेरी स्ट्राइक प्राइस पर मिला, तो मेरे को अपनी कॉस्ट जो शेयर की है नेट करनी है या प्रीमियम अलग से इनकम ट्रीट करूं और कॉस्ट अलग से करूं?
मैं नहीं जानता, ये तो अविनाश बताएगा।
सर। ये बड़ा
क्वेश्चन मेरा क्लियर हुआ?
सर ये आप फोन पे पूछ लेना, लोगों के क्वेश्चन कंप्लीट करा दें क्योंकि टाइम हमारे पास सिर्फ 11 मिनट बचे हैं।
ठीक है जी,
क्योंकि sir next question Arpit Arora ji का।
क्योंकि एक्चुअली ये क्वेश्चन ना मैंने बहुत सर्च किया, ये कहीं भी डिस्कस नहीं है आज तक कि आपको वैल्यूएशन
अर्पित जी आप पूछिए, अर्पित जी अपना क्वेश्चन पूछिए।
कोई बात नहीं, मुझे भेज दो तलविंदर जी, मैं ले लूंगा।
कैसे लेनी। मैं भेज दूंगा जी।
हाँ अर्पित अरोड़ा जी, then उसके बाद पंकज महाजन जी, रुशिल गुप्ता जी, अगर आपका कोई क्वेश्चन है आतम।
सर सर
हाँ जी एक एक करके। हाँ जी पंकज जी पूछिए पहले।
हाँ जी सर, नमस्कार सर।
नमस्कार
सर एक असेसी है जिसकी पिछले फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर थी 1.5 करोड़ की, उसने 8% पे फाइल कर दी रिटर्न। इस साल उसकी टर्नओवर है let's say 90 lakhs की, तो सर बैलेंस शीट फाइल करके बिलो 8% या 6% रिटर्न फाइल कर सकते हैं?
ना, आपको ऑडिट कराना है, अकाउंट बनाने हैं, एक बार ही आप जा चुके हैं वहां पर और फिर अगले 5 साल आप वापस भी नहीं आ सकेंगे।
ओके, तो मतलब अगर मैंने एक बार 44AD ले लिया, 8% डिक्लेयर कर दिया, तो मेरे को उसी में रहना है अगले 5 साल के लिए।
आना है नहीं तो नहीं मनाया नहीं है। एक तो आउट हो गए तो अकाउंट्स बनाने, ऑडिट करना है। सेकेंडली अगले 5 साल अगर जा भी नहीं सकते उसके अंदर
ओके। अच्छा सर, पिछले साल मेरी 1.5 करोड़ टर्नओवर थी, मैंने ऑडिट करवाया था। अब मेरी टर्नओवर 90 लाख।
है जी।
सर पिछले साल टर्नओवर 1.5 करोड़ थी और मैंने ऑडिट करवाया था, ऑडिट करवा के मैंने रिटर्न फाइल करा।
ऑडिट कराया, फिर 44AD में कहाँ चले गए आप?
सर सेकंड इंस्टांस ले रहा हूँ ना सर, एक और डाउट था वो क्लियर कर रहा हूँ। सर इस साल मेरी टर्नओवर 90 लाख की है, तो मैं इस साल ऑडिट के बिना बुक्स बना के बिलो 6% प्रॉफिट डिक्लेयर करके रिटर्न फाइल कर सकता हूँ?
अच्छा, पहले आप ऑडिट 44AD में गए थे?
सर मैंने ऑडिट करवाया था लास्ट ईयर, 1.5 करोड़ की टर्नओवर था, मैंने ऑडिट करवाया
नहीं नहीं सर।
नहीं, ऑडिट कराने का मतलब नहीं है।
था।
44AD में हुए थे कि आप अपनी मर्जी से ऑडिट तो कर देते हैं यहाँ तो। आप 44AD में कभी गए थे, उससे पहले साल गए हो?
नहीं सर, नहीं नहीं सर, मैं पिछले साल 1.5 करोड़ की टर्नओवर में मैंने 4% प्रॉफिट डिक्लेयर किया।
नहीं, पिछले साल फर्स्ट ईयर है कि सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर है, क्या ईयर है?
First year sir 4% profit declare करके।
पंकज जी एक चीज नहीं मिनट सर, पंकज जी आप ये बताओ, जो आपने ऑडिट कराया था वो 44AB 1 में कराया था या 44AB 4 में कराया था या 5 में कराया था?
और तो फिर मैंने कह दिया अलाउड है।
अगर आपने 1 में कराया था तो आप इस बार नॉर्मल बुक्स बना के भेज दोगे, कोई दिक्कत नहीं है।
जी
बट अगर आपने वो पिछले साल ऑडिट जो है वो because of 44AD non compliance कराया था तो 5 साल के लिए डिबार हुआ।
ठीक है, ठीक है।
वो तो बात तो एक ही हो गई, क्लियर होगा तभी नॉन compliance होगा मेरे भाई अविनाश जी।
अगर मैंने
फर्स्ट ईयर में कहां से आ जाएगा वो?
नहीं सर, वो क्या होता है सर,
44ABE नहीं सर, आप 44ABE पढ़ो। वो कह रहे 44ABE तभी आता है जब क्लास सब सेक्शन 4 का वो है। आप सब सेक्शन 4 है ही नहीं वहां, उसने लिया ही नहीं, तो वो
नहीं सर, वो
उन्होंने अगर एक भी किया है तब भी नहीं माना जाएगा, वो 44AB 1 ही माना जाएगा, because वो ऑप्शन ही फर्स्ट ईयर में नहीं ले सकता
फर्स्ट ईयर में कह रहे हो नहीं हो सकता, तो नहीं लिया तो 44AB 1 ही होगा वो।
जी।
ई में तो जा ही नहीं सकता, ई में तो तभी जाएगा जब एक बार ही ले चुका है। 44AB AD ले चुका है। 44ABE तो तभी जाएगा जब वो AD ले चुका है।
वो करता आगे बढ़, चाय पीने लग गया है।
तो अपना टेलीफोन का चाय पी रहे थे वो, हम लोगों को बिठा रखा है।
करता तो कंट्रोल रूम मेरे पास है नहीं ना जी आज, इसने अपने पास रखा हुआ है
तो वो नहीं खा भी रहे साथ साथ।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आत्माराम सरिया जी।
ना। चाय पीने लग गया, कंट्रोल रूम से तेरे को है।
आत्माराम सरिया जी, वो आपके पास भी है, आप यूज नहीं ना करते कंट्रोल रूम अपना, आपने अपना कंट्रोल भाभी को दे रखा है, हम क्या करें।
चलो जी आपका
चलो जी आत्माराम सरिया जी सर आपका क्वेश्चन है।
सर आपका हैंड रेज था।
चलो तो नहीं है
चलो एक दो क्वेश्चन सर और लेंगे, बस 7 मिनट ही बाकी हैं। अगर मैंने सबको अनम्यूट कर रखा है जिनके हैंड रेज
तो बोलो
Good evening sir.
हैं।
सर मेरा एक डाउट था कि यूजली हम अगर जिस साल में 44AD subsection 4 आया था उस साल की बजट स्पीच में और मेमोरेंडम में ये लिखा हुआ है कि अगर पर्सन प्रिजम्पटिव में जाता है he need not to maintain books of accounts, but जब हम सेक्शन 44AA पढ़ते हैं उसमें एज सच ऐसा नहीं लिखा आ रहा बाहर कहीं पे भी।
सर, आप 44AA को ले क्यों रहे हो जबकि उसने सीधा लिख दिया है कि 44 AD 5 में AD 5 लिख रहा है ना, AD 5 कह रहा है कि 40 not with standing अगर वो सेक्शन 4 की वजह से है तो अकाउंट्स बनाने ऑडिट कराना है। और सेक्शन 44 AD 5 पढ़िए
पर सर AD 5 ये कहीं नहीं लिखता है कि अगर आप प्रिजम्पटिव जा रहे हो तो आपको बुक्स मेंटेन करने की जरूरत नहीं है।
और प्रेजेंटिव लिखा है ना जब 44 AD, तभी तो कल एक बार 44 AD में आ गए तभी तो 4 में आए आप, 4 आ गए थे इसलिए तो 5 लगा है, अगर 4 में नहीं है तो नहीं आएगा।
हाँ जी अंकित जी, लास्ट क्वेश्चन, बस लास्ट क्वेश्चन पूछते हैं।
सर 44ADA में असेसी मेंशन है कि मतलब in case of assessee, assessee being and being से शुरू होता है, क्या वो इंक्लूसिव डेफिनेशन है सर? वो
क्या चीज?
जैसे 44ADA में लिखा हुआ है,
और बीइंग को तो स्पेसिफाई किया कि बीइंग मतलब इंडिविजुअल और फर्म,
मतलब ये एग्जॉस्टिव है, मतलब यही लिस्ट है बस,
ये उन्होंने वहां पर एलिजिबल असेसी लिखा, यहां सीधा कह दिया assessee being an individual और a firm other than LLP.
Company इसमें नहीं जाएगी सर।
अरे कमाल की बातें करते हो, एलएलपी नहीं जाएगी, कंपनी कहां से चली जाएगी? और कंपनी
नहीं मतलब
वो तो अब वैसे अलाउड ही नहीं है।
तो प्रोफेशन कर ही नहीं सकती अंकित जी, कंपनी
ठीक है।
चलो जी,
प्रोफेशन नहीं कर सकती, प्रोफेशन इंडिविजुअल करता है या फर्म करती है, वो तो एलएलपी भी हटा दिया उन्होंने।
मेरे ख्याल में सर देखने को तो सेक्शन बड़ा छोटा लग रहा था, लेकिन मेरे ख्याल में 2 घंटे भी डेलिब्रेशन खत्म नहीं हुई। आपने मैक्सिमम क्वेरीज रिजोल्व कर दी हैं। हालांकि हम क्यूए देखा नहीं, क्योंकि मेरे को लगता नहीं अब क्यूए की क्वेरी भी कोई अनरिजोल्व रह गई होगी।
तो वो कौन सा है सर?
क्यूए में का क्वेश्चन देखे नहीं, क्योंकि लोगों ने क्यूए में सब लोगों ने वैसे ही क्वेश्चन अपने सारे पूछ लिए, तो इसका मतलब है सारा कुछ क्लियर हो गया।
अच्छा क्यूए नहीं देखा, क्वेश्चन आंसर वो नहीं देखा। हाँ
एक वो मेरे को मैसेज आया चैट बॉक्स में, क्लोज 44 टार, उसके रिगार्डिंग मैंने आपको कहा कि प्रमोद जी आज अवेलेबल नहीं थे। संजय जी मैं आपको थोड़ा अपडेट कर देता हूं। प्रमोद जी का मैंने लास्ट सेमिनार सुना था, उनका यही मानना है कि असेसी ने इंफॉर्मेशन देनी है और हमें देनी चाहिए, लेकिन मैंने एक दो डिस्क्लोजर भी भेजे हैं जो हमारे मेंबर्स ने बनाए हैं। आप उन डिस्क्लोजर को इंफॉर्मेशन देने के बाद भी दे सकते हैं कि इंफॉर्मेशन इस बार उस हिसाब से नहीं बनाई है, और बगैर इंफॉर्मेशन दिए भी डिस्क्लोजर दे सकते हैं। तो वो मैं आपको दोबारा शेयर कर दूंगा। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा संजय अग्रवाल जी, हालांकि इन्होंने पहले बोलना था, हमारा 15 मिनट पहले ही हम लेट थे, इस वजह से सरकार लास्ट में रखा है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा संजय जी से कि वो हमें इंस्टीट्यूट के बारे में अपडेट, क्लोज 44 के बारे में अपडेट, जहां कुछ और ऐड करना चाहें तो वो काइंडली हमें गाइड करें। Sanjay Agarwal ji.
Thank you.
अपडेट तो एज सच गाइडेंस नोट जो है अगस्त में अप्रूव होगा। ऑलरेडी पब्लिक इसमें कमेंट्स हमारे पास काफ़ी सारे आए हैं। इस बार तकरीबन जो है वो 200-250 पब्लिक कमेंट आए हैं। वो पब्लिक कमेंट जो है कंसिडर किए जाएंगे और उनको करने के बाद काउंसिल में जो है वो अप्रूव करेंगे। जैसा कि मैंने 2-3 इश्यूज बताए जो उसमें कवर कर रहे हैं। So far as clause 44 is concerned, institute की तरफ से ये गाइडेंस नोट में कहा जा रहा है कि आप इसका जो है वो डिस्क्लोजर दें, और ऐसा कहीं भी वो नहीं कह रहे हैं कि आप इसके अंदर कोई डिस्क्लेमर दे दें। हाउएवर आपको अगर नहीं दे पा रहे हैं तो आप डिस्क्लेमर दे सकते हैं। सो फार एज 6 आइटम जो हैं जिनके ऊपर हमको 44 क्लॉज में डिस्क्लोजर देना है, अगर मान लीजिए आप 6 में से 2 क्लॉज को ही दे सकते हैं तो आप 2 की दे दीजिए और बाकी के लिए आप अपना डिस्क्लेमर दे सकते हैं, जैसा कि अश्विनी ने ये बताया। जैसे कि आपको क्लॉज नंबर 1 में टोटल अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर देना है, क्योंकि हम ऑडिट कर रहे हैं, टोटल हमारा अमाउंट हमें मालूम है और इसके अंदर डेप्रिसिएशन इंक्लूड नहीं होगा। इस तरीके से जो एग्जेम्प्टेड वाला है अगर हम उसको दे सकते हैं तो, क्योंकि सेक्शन के अंदर बिल्कुल क्लियर कट जीएसटी के अंदर बताया गया है कि एग्जेम्प्टेड कहाँ कहाँ और किस में माना जाएगा। जीएसटी का सेक्शन जो है सब 2 सेक्शन, सब सेक्शन 47 और सेक्शन 2 सब सेक्शन 78 को अगर हम पढ़ लें तो ये एग्जेम्प्टेड जो है सप्लाई की डेफिनेशन पूरी वहां दी हुई है। हम लोग यही सजेशन दे रहे हैं कि जो भी डेफिनेशन जीएसटी एक्ट के अंदर दी है वो हम लोग डेफिनेशन को एडॉप्ट कर लें। तो एज सच अगर आपको ये कॉलम की डिटेल देनी है तो <coughs> आप सेक्शन 247 और सेक्शन 2 सब सेक्शन 78 को देख लें, जिसके अंदर उन्होंने बताया क्या है। इसी तरीके से इसके अंदर जो और सेक्शन 9 है जीएसटी का, 9(1), 9(2) और शेड्यूल 3, इनको भी इंस्टीट्यूट रेफर कर रहा है कि आप इनको कंसिडर करके इस क्लॉज के बारे में आप डिटेल देना चाहें तो दे सकते हैं। कंपोजिट सप्लाई के अंदर थोड़ा सा इश्यू है उसके अंदर, क्योंकि जो लोग कंपोजिट सप्लाई देना है उनको जो है अपने इनवॉइस के ऊपर, एक तो वो टैक्स इनवॉइस इश्यू नहीं कर सकते, दूसरा उनको इनवॉइस के ऊपर देना है। यहाँ इंस्टीट्यूट ये कह रहा है कि अगर क्लाइंट अपने सॉफ्टवेयर को नहीं मेंटेन कर रहा है और हमारे लिए इम्पॉसिबल है तो आप जो है उसको इनेबिलिटी में वहां कुछ कर सकते हैं। तो ये जो है छोटी सी मैं जो टाइम में बताना चाह रहा हूँ सो फार एज guidance note on tax audit is concern. इसके अलावा आप अगर कोई अपडेट की बात कर रहे हैं तो काउंसिल के अंदर एक हमने जो है वो अभी हमको सेबी ने ऑथराइज करा है और सोशल स्टॉक एक्सचेंज के लिए हम लोगों को जो है स्टैंडर्ड बनाने के लिए सेबी ने अपने साथ पार्टनरिंग करी है। ये एक नया कंसेप्ट आने वाला है, जो एनजीओज हैं उनको भी अब स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करने के लिए जो है वो फैसिलिटी दी जाएगी और वो एनजीओज जो है वो आपको स्टैंडर्ड्स जो है उनके बना के हमको देने हैं। तो ये एक सोशल स्टॉक एक्सचेंज अलग से इसके रूल्स आने वाले हैं। ये एक अच्छी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटी हम लोगों को आने वाली है। इस पे अगर हम लोग थोड़ा सा काम करें तो हमारे लिए नई चीज आ जाएगी। इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन हो मैं हमेशा अवेलेबल रहता हूँ, समय को देखते हुए, क्योंकि अश्विनी जी ने 7 बजे का टारगेट रखा हुआ है और 7 बज गए। अविनाश जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं, बोलिए।
सर मैं ये रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ कि सर हमें ना we need to understand this clause 44 ये जब आई थी, it is corresponding to the GST law. Sir उस वक्त क्या हुआ था कि जो जितनी भी मेरी एग्जम्प्टेड जो जीएसटी वाले इनवॉइसेस थे उसके ऊपर मुझे रिवर्स चार्ज में पे करना था GST. Now GST law have amended, so that is why all the assessees they have not bifurcated their accounts in line with those thing कि भाई किससे मेरे को जीएसटी आ रहा है। क्योंकि पहले तो क्या हुआ था, शुरू के दो महीने में सबने जो है नॉन जीएसटी वाले के रिवर्स चार्ज के पर्पज से अलग अलग लेजर अकाउंट खोल दिए थे पार्टी वाइज। अब सर ये प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, whether it is a small assessee और it is a big assessee, that any chartered accountant as a tax auditor will dig down into the system. मैं कह रहा हूँ सर, एक क्लाइंट ने, एक असेसी ने मान लो मुझे अपने 50 करोड़ के एक्सपेंडिचर को बाइफर्केट करके भी दे दिया कि भाई ये मेरा बाइफर्केट है। Sir for me as a tax auditor क्या ये पॉसिबल है कि मैं सारी चीजें चेक करूं? दूसरी चीज sir, which is a more bigger issue, कि sir what income tax department will get with this detail. Sir they earlier they are getting this detail to cross verify the same with their GST return, और जीएसटी रिटर्न से मुझे ये रेडिली डेटा अवेलेबल मैं क्रॉस चेक कर सकता था, मिल जाता था। तो I believe कि sir institute should talk to the income tax department. मेरी अनऑफिशियली वहां पे बात हुई है, I try to convince them कि this details are practically impossible without the same being incorporated in the GST law, and it is a futile exercise what we are going to do in the next tax audit. तो वो उनको कुछ समझ में आ रही है चीजें, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि सर इंस्टीट्यूट से इसके ऊपर इमीडिएटली रिप्रेजेंट करें, ताकि अगर वो इसको डेफर करना चाहें या क्लोज या हटाना चाहें तो वो इस पर्टिकुलर सेक्शन इसको क्लॉज को हटा दे। तो this is my request.
देखो अविनाश जी, सो फार एज आप अगर ये कहना चाह रहे हैं तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि इंस्टीट्यूट ने अपने लेवल पे कोशिश करी है, लेकिन टाइम बीइंग मैं डिस्क्लेमर के लिए इंस्टीट्यूट कभी भी नहीं कह सकता अपने ऑडिटर्स को। इंस्टीट्यूट can not से कि भी आप कोई डिस्क्लेमर दें। सो डिस्क्लेमर हम सिर्फ वहीं देना चाहेंगे जहां पे इम्पॉसिबल इवेंट होगा। आवर जो है इस पॉइंट को भी हम वहां पे लेंगे and will see to it कि अगर हमारा ऑडिटर जितने पॉइंट पे दे सकता है, 6 में से 2 में दे सकता है, 2 पे इंफॉर्मेशन दे, बाकी में अपना जो भी देना है दे। लेकिन इंस्टीट्यूट एज ए बॉडी ये नहीं कह सकता कि भी सारे लोग डिस्क्लेमर दे दो। It is not possible. The board has to understand this thing and whatever you have talked to them, whatever you have discussed with them, that is something which has not been communicated to us. And I have been told by DTC chairman Mr. Chitale that they are insisting in this year that we need to give the information, even though it is not 100% correct, even though they are not in a position to reconcile with everywhere. So for the purpose of reporting, they want that this information should come to them. This is what I wanted to say. Thank you, Ashwini ji, you can conclude now.
Sir बस कंक्लूड कर रहा हूँ। हमारा पर्पस था कि चलो आज हमने 3 ईमेल आईडीज गुरुजी से लॉन्च करवानी थी। गुरुजी ये 3 ईमेल आईडीज हमने बनाई हैं जीएसटी की, एक्चुअली टार लिखा है, ये income tax रिलेटेड ही रखेंगे हम इसको, और कॉर्पोरेट की। इसमें हम 3 बंदे जो भी मतलब हमारे मेंबरों की क्वेरी आएगी मैं इसको सर्कुलेट भी कर दूंगा, वो हम विद इन 1 और 2 डे आपको मेल के ऊपर रिप्लाई देंगे। उसके अलावा जो हमारे पैनलिस्ट वॉलंटियर करना चाहेंगे हेल्प डेस्क में, उनका हम एक नंबर शेयर कर देंगे नेम वाइज कि ये 2 घंटे के लिए अवेलेबल होंगे और आप उनसे अपना कोई भी आंसर पूछ सकते हो, क्वेश्चन पूछ सकते हो। ये हमने आज से लॉन्च कर दिए, मैं आप सबको सर्कुलेट कर दूंगा।
एक चीज बता दूं, मैं कोई रिप्लाई नहीं दूंगा रिटर्न उसके ऊपर ईमेल पे, क्योंकि एक रिप्लाई देता हूं, चार सवाल उसके ऊपर if and but आ जाते हैं। और जिसको पूछना है मेरे को टेलीफोन पे पूछ ले। फिर क्या होता है, आप देता हूं, फिर वो आता है इफ ये होगा तो क्या होगा, इफ ये होगा तो क्या होगा, इफ ये होगा तो क्या होगा।
गुरुजी चेले तो आपने रखे हुए ना गुरुजी।
मेरे बस का नहीं है। जिसको जरूरत है मुझे फोन करे, अगर मैंने उठा लिया तो वेल एंड गुड, नहीं उठाया तो मैसेज छोड़ दे, I call back, but please don't expect me. और आप मेरे को ईमेल करेंगे मैं जवाब नहीं दूंगा, आप मुझको फोन पे ही बात करेंगे। मैं व्हाट्सएप पे भी, मैं व्हाट्सएप देखता ही नहीं।
नहीं नहीं सर, वो मेल आईडी तो हमारी है, उसमें से वो जो पैनलिस्ट होंगे ना वो अपने आप आंसर देख देंगे वहां से देख के।
वो बाकी अपनी, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, बाकियों की बात बाकी जानती।
हाँ, वो उसके नीचे हमने डिस्क्लेमर लगा देना, this is not an opinion, this is only the answer to your query. अगर आपकी सॉल्व होती है।
नहीं, मैं उस बारे नहीं कह रहा, नहीं, मैं उसके बारे नहीं कह रहा सर।
तो ठीक है।
होता क्या है, सीए जब भी एक सवाल करता है फिर if and but, फिर दोबारा सवाल पूछेगा, फिर तीसरी बार सवाल पूछेगा, चौथी बार पूछेगा, उसको सेटिस्फाई नहीं होता। अगर ये हो जाए तो क्या होगा, तो मैं कहता तू यार एक बार ही मेरे से सब कुछ पूछ ले टेलीफोन करके, मैं सब कुछ बता दूंगा, but don't expect me to reply to you again and again again and again. उसी चीज पे वो बार बार आती है। बाकी कर सकते हैं, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ ज्यादा, मैं उसी में बोल दूंगा टेलीफोन पे, मेरे से टाइप वाइप नहीं होता कुछ भी, मैं अपने आप उसी को बोल दूंगा।
तो thank you very much गुरुजी। आज बड़ा मतलब 2 घंटे का सेशन हुआ और हमारे पार्टिसिपेंट भी एट ए टाइम 280 थे और 280 सारे सेमिनार में ही रहे। It was a good number. हालांकि क्लोज 44 पे हमने ये प्रोग्राम किया, लग रहा था कि 1-2 मिनट का होगा, ये 2 घंटे में भी कंक्लूड नहीं हुआ पूरी तरह। मतलब आप जाके क्वेश्चन लोगों के रिजोल्व हुए।
ये मतलब कंक्लूड नहीं हुआ है, हर सवाल का जवाब दिया है।
नहीं, 2 घंटे 6 मिनट लगे सर, 2 घंटे 6 मिनट में कंक्लूड हुआ, 2 घंटे में नहीं हुआ।
अभी भी किसी को जरूरत होगी फोन करके मुझे भी पूछ सकता है, अविनाश को भी पूछ सकता है, पर मैं फोन पे लेता हूं, मैं रिटर्न नहीं जवाब दूंगा।
दिल मांगे मोर।
और हमारे ऋषभ जी अभी ये नए नए हमारे international taxation पे आए हैं, अगर तो आपकी कोई क्वेरी, अब मेरे ख्याल में टाइम नहीं रहा, इनका नंबर शेयर कर देंगे, लेकिन 2 घंटे ही तंग करें हमारे जो पैनलिस्ट हैं, अदरवाइज वो भाग जाएंगे, फिर हमारी हेल्प डेस्क बंद हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने अपना काम भी करना है, अपनी हेल्प भी करनी है, कमाई भी करनी है। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट सभी से यही रहेगी।
हमने तो कुछ करनी ही नहीं है सर, हम भी बस इस तरह ही बड़े हैं, उनको को जवाब दें, कोई फर्क नहीं पड़ता, कमाई के कमाई होती रहेगी, पैसा ऊपर वाला देता है।
<laughs>
जवाब दे, ज्ञान बांटें, और ज्ञान बांटने में फायदा होगा ऋषभ जी, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, तो ऊपर वाला देगा काम, चिंता मत करो, जवाब सबको दो जो भी मांगे।
ठीक है सर।
हाँ।
तो thank you very much for the big number joining in big number. तो नेक्स्ट प्रोग्राम भी हम आपको अनाउंस करते रहेंगे। Thank you for all the panelist, Sanjay ji, Girish ji, then Girish ji तो गुरु जी का तो चलो हमेशा ही धन्यवाद है हर टॉपिक पे, और then Avinash जी, और जो हमारे दिलविंदर सिंह जी जिन्होंने हमें ये आग जगाई हमारे दिल में कि जी इस पे क्वेश्चन पे प्रोग्राम करना चाहिए। और भी हमारे आज Pramod ji due to some मतलब टाइमिंग गैप वो नहीं ज्वाइन कर पाए, नेक्स्ट प्रोग्राम में जब भी वो आएंगे ऋषभ जी, मैं और जितने भी पैनलिस्ट हैं और सबसे ज्यादा अटेंडीज जिन्होंने अटेंटिवली 2 घंटे पूरा प्रोग्राम सुना, क्वेश्चन पूछे। हालांकि आज हम चैट बॉक्स और क्यूए नहीं देख पाए, लेकिन हमने अलाउ सबको किया जिसने भी हैंड रेज किया। Thank you very much.